लोगों को रोमांच हमेशा आकर्षित करता है, खासकर फ़िल्मों में दिखाया जाने वाला रोमांच। लोग फ़िल्में देखते हैं और उन्हें अपनी रियल लाइफ में भी दोहराने की कोशिश करते हैं। फ़िल्में मनोरंजन का ज़रिया होती है, लेकिन ये बात कुछ लोग समझ नहीं पाते और फ़िल्मों को आधार बनाकर अपनी रियल लाइफ में कुछ ऐसा कर बैठते हैं कि फिर उनकी ज़िंदगी एक फ़िल्म बन के रह जाती है। Bollywood की हिट फ़िल्म धूम अधिकतर लोगों ने देखी होगी, लेकिन उन अधिकतर में से कुछ लोगों ने उस फ़िल्म को इस कदर कॉपी करने की कोशिश की कि आज वो लोग जेल की सलाखों के पीछे सजा काट रहे हैं। ऐसी ही एक हैरत और रोमांच से भरी कहानी आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। ये कहानी है उन लुटेरों की जिन्होंने फ़िल्म धूम से प्रभावित होकर अपनी असल ज़िंदगी में देश की सबसे बड़ी लूट को अंजाम दिया। उससे पहले हम आपको यह ज़रूर बताएँगे कि सुपरहिट फ़िल्म धूम हॉलीवुड की एक ऐसी फ़िल्म की कॉपी थी जो कि एक सच्ची घटना पर आधारित थी। यह फ़िल्म थी 2008 में आई द बैंक जॉब और यह फ़िल्म 1971 में 11 सितंबर की रात को लंदन के बेकर स्ट्रीट में स्थित लॉयड बैंक की ब्रांच में डाली गई डकैती पर आधारित थी। इस डकैती को इतनी चालाकी से अंजाम दिया गया था कि चोरी किया गया करोड़ों का कीमती सामान कभी बरामद ही नहीं हो पाया। और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस फ़िल्म का कड़ा विरोध किया गया था। ऐसा बताया जाता है कि इस फ़िल्म में कुछ ऐसे तथ्य दिखाए गए थे जिनसे ब्रिटिश राज परिवार के सदस्य की सुरक्षा पर खतरा मंडरा सकता था। जब यह फ़िल्म तैयार हुई, तब इस पर रोक लगा दी गई और इसके बाद इस फ़िल्म में कई बदलाव किए गए, जिसके बाद यह रिलीज़ की जा सकी। हॉलीवुड की द बैंक जॉब और Bollywood की फ़िल्म धूम हमारी आज की कहानी का बेस है। जितनी रोमांच और सनसनीखेज मोमेंट से भरी ये फ़िल्में थी, उतनी ही रहस्य से भरी और पल पल आपको हैरान करने वाली कहानी हम आपको सुनाने वाले हैं। तो दोस्तों, दिल और फ़ोन थाम कर बैठिएगा। हम शुरू करने वाले हैं देश के इतिहास की सबसे बड़ी लूट की कहानी, एक अनोखी और हैरतअंगेज कारनामों से भरी बैंक रॉबरी की कहानी। इस कहानी की शुरुआत होती है दिल्ली से सटे हरियाणा के सोनीपत ज़िले से, जहाँ के एक छोटे से नगर में इस बड़ी सी लूट की नींव तैयार की गई थी। जैसा कि लोगों का माइंडसेट है कि छोटे शहरों में बड़ी वारदातों का होना, यानी गिरोह का होना, यानी गैंग का होना, यानी किसी बड़े डॉन का हाथ होना। लेकिन दोस्तों, हमारी इस लूट की हैरान करने वाली बात यही है कि इसमें शामिल लोग ना किसी गिरोह का हिस्सा थे, ना गैंग का, और ना ही किसी डॉन के भाई लोग। लेकिन फिर भी इन लोगों ने जो किया, उसने पूरे देश में हाहाकार मचा दिया। ऐसा कोई चैनल नहीं था जिस पर इन लोगों के सन्न कर देने वाले कारनामों की कहानियाँ ना चल रही हों। ऐसा कोई घर, कोई गली, कोई नुक्कड़, कोई टी पॉइंट नहीं था जहाँ इनके बारे में बात ना हो रही हो। ऐसा कोई शख्स नहीं था जो इनके बारे में पल पल की अपडेट ना लेना चाहता हो। इसी बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह लूट किस तरह से देश के इतिहास के पन्नों में दर्ज की गई होगी। इस लूट की वारदात का एक एक स्टेप, एक एक ट्विस्ट और लूट में शामिल एक एक शख्स आने वाली पीढ़ियों के लिए किसी फ़िल्म के कैरेक्टर से कम ना होगा। एक ऐसा चरित्र जिसकी सच्चाई जानने के लिए हज़ारों परतों को कई बार फ़िल्टर करना पड़ेगा।
इस रॉबरी की एक संयोग भरी बात यह भी है कि इस बड़ी लूट को अंजाम देने के लिए जिस बैंक को चुना गया, वो बैंक पहले से ही लोगों के निशाने पर रहा है। या यूँ कहिए कि यह बैंक पहले से ही लोगों के बीच बड़े नाम वाला बदनाम बैंक के रूप में पहचाना जा रहा था। और जब लूट की वारदात घटी, तब लोगों में यह और अधिक पॉपुलर हो गया। जी हाँ, बड़े नाम वाला बदनाम पॉपुलर बैंक। अब अगर आप गैस नहीं लगा पाए हैं तो हमसे जुड़े रहिए, जल्द आपको पता लग जाएगा कि हम किस बड़े नाम वाले बैंक की बात कर रहे हैं। <laughs> वैसे दोस्तों, फ़िल्मों की कहानी असल ज़िंदगी से ही चुराई जाती है, लेकिन जब फ़िल्म की कहानी चुराकर असल ज़िंदगी में उसको फिट करने की कोशिश की जाए तो ज़िंदगी फ्लॉप हो जाती है और फिर जहन में उठते हैं सवाल, आखिर क्यों इस फ़िल्म को ही बनाया गया लूट का आधार? आखिर किस लिए रची गई लूट की पटकथा? क्यों बनाया गया किसी पॉपुलर बैंक को निशाना? आखिर क्यों कहा गया इस लूट को ऐतिहासिक लूट? जानने के लिए जुड़े रहिए मेरे यानी आरजे मनीष के साथ और सुनते रहिए कुकू एफएम। सुने जो मन चाहे। एपिसोड टू, देश की सबसे बड़ी बैंक डकैती की कहानी। यह है देश की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी की ऐसी अनोखी दास्तान जिसकी नींव हरियाणा सोनीपत के गोहाना में स्थित पंजाब नेशनल बैंक में रखी गई थी। सोनीपत का एक ऐसा इलाका जो लगभग गाँव सरीखा ही है, शहर की भीड़भाड़ से थोड़ा अलग दिखाई देता यह छोटा सा शहर गोहाना। गोहाना को आप शायद उसकी फ़ेमस जंबो साइज़ जलेबियों के लिए जानते होंगे, जो सिर्फ़ और सिर्फ़ गोहाना में ही मिलती हैं। और चूँकि ये कहीं और नहीं मिलती, इसलिए जो लोग सोनीपत आते जाते हैं वो गोहाना की जलेबियाँ ज़रूर साथ बाँध लाते हैं। गोहाना के सबसे पुराने बैंकों में से एक है पंजाब नेशनल बैंक, और ये सौ करोड़ की लूट इसी बैंक से की गई थी। 27 अक्टूबर 2014, दिन सोमवार। ये एक सामान्य सा दिन था। सब अपने अपने कामों के लिए घर से निकल पड़े थे, ठीक वैसे ही जैसे पंजाब नेशनल बैंक के मैनेजर देवेंद्र मलिक अपने घर से बैंक के लिए निकले थे। एक बिल्कुल साधारण दिन की शुरुआत की तरह ही बैंक साढ़े नौ बजे खुला और बैंक कर्मचारी अपनी अपनी जगहों पर आकर काम करने की शुरुआत में लगे थे। माहौल एकदम सामान्य और शांत था। गार्ड, चपरासी, बाबू, क्लर्क आदि सभी धीरे धीरे अपनी जगह ले रहे थे। ब्रांच मैनेजर देवेंद्र मलिक भी बस बैंक आ ही पहुँचे थे। रोज की तरह उन्होंने सभी से गुड मॉर्निंग किया और अपने कैबिन में पहुंचकर अपना बैग रखा। बैंक में हर दिन ऐसे ही शुरुआत होती थी। सब एक दूसरे से हालचाल लेते और अपनी जगहों पर पहुंचकर काम की शुरुआत करते। ब्रांच मैनेजर देवेंद्र मलिक ने भी यही किया और फिर वो किया जो हर दिन बैंक पहुंचकर वो सबसे पहले करते थे। देवेंद्र मलिक बैंक की ज़िम्मेदारी, उसकी संपत्ति यानी बैंक के कैश और लॉकर्स को रोज आकर चेक करते थे। आज भी देवेंद्र मलिक वही करने जा रहे थे। जैसे ही वो बैंक के लॉकर रूम की तरफ़ बढ़ते हैं तो वहाँ पहली नज़र पड़ते ही उनके होश उड़ जाते हैं। वो हैरानी और अचंभे से भर जाते हैं, जैसे उन्होंने कुछ ऐसा देख लिया हो जिसकी उन्होंने कल्पना भी नहीं की थी। वो हैरानी से भरे हुए थे। उन्हें अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं हो रहा था। सामने का नज़ारा देखकर उनकी आवाज़ ही नहीं निकली।
शायद ये सब उनके लिए किसी बुरे सपने जैसा था, लेकिन सच वही था जो देवेंद्र मलिक के सामने घट चुका था। देवेंद्र मलिक ने अपना सर पकड़ लिया और उन्होंने एक बार फिर लॉकर रूम की तरफ़ देखा। उन्होंने देखा कि लॉकर रूम के लॉकर खुले और टूटे पड़े हुए थे। लगभग एक लाइन से कई लॉकर टूटे हुए थे। ये लॉकर ना सिर्फ़ टूटे हुए थे, बल्कि उनके दरवाजों को बुरी तरह से तोड़ा गया था। ज़मीन पर कागज़ फैले हुए थे और पहली ही नज़र में बैंक मैनेजर देवेंद्र मलिक ये समझ जाते हैं कि बैंक में लूट हुई है। लूट का अंदाज़ा लगते ही जैसे ब्रांच मैनेजर देवेंद्र मलिक के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि शनिवार को आधे दिन की छुट्टी से पहले उन्होंने ये लॉकर अपने ही हाथों से बंद किया था। वो कुछ समझ ही नहीं पा रहे थे कि डेढ़ दिन की छुट्टी के बाद बैंक लॉकर्स का ऐसा हाल कैसे हो गया। उन्होंने देखा कि बाहर से बैंक में चोरी या डकैती होने के कोई निशान भी नहीं थे, लेकिन यहाँ यहाँ तो लॉकर टूटे पड़े और वो भी सोने चांदी हीरे जवाहरात गहनों से भरे लॉकर। मैनेजर देवेंद्र मलिक को जैसे सुध ही नहीं आ रही थी कि आखिर ये कैसे और कब हो गया। बैंक मैनेजर देवेंद्र मलिक आनन फानन में बाहर आकर बाकी स्टाफ को सब बताते हैं। पूरा स्टाफ इस बात को सुनकर सकपका जाता है। सब इस कदर चौंक जाते हैं जैसे उन्होंने जो अभी भी मैनेजर देवेंद्र मलिक से जो सुना वो सुनने लायक था ही नहीं। स्टाफ हैरानी से एक दूसरे को देखता है। उनके दिमाग में कई तरह के अंदेशे कौंधने लगते हैं, लेकिन इससे पहले कि देर हो जाए तुरंत पुलिस को कॉल किया जाता है। इसी बीच स्टाफ बैंक गार्ड से इस वारदात के बारे में पूछता है, लेकिन गार्ड खुद लूट की खबर सुनकर सकते में था। बैंक के मुख्य द्वार से किसी तरह के संकेत ही नहीं मिल रहे थे कि लूट को इस दरवाजे से अंजाम दिया गया है। सब हैरानी से एक दूसरे को देख रहे थे कि तभी ब्रांच मैनेजर देवेंद्र मलिक दौड़ते हुए एक बार फिर वापस लॉकर रूम में जाते हैं और पूरे रूम पर नज़र दौड़ाते हैं। उनकी आँखें कुछ तो तलाश रही थी कि तभी उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे लॉकरों के नीचे ज़मीन पर कुछ है। वो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये तो कोई गड्ढा है, लेकिन बैंक लॉकर के नीचे गड्ढा। वो हैरान परेशान कुछ समझ नहीं पाते, लेकिन अगले ही पल वो लॉकर रूम पर एक गहरी नज़र डालते हैं और फिर समझ जाते हैं कि दरअसल ये गड्ढा नहीं बल्कि एक सुरंग है और जो कुछ यहाँ हुआ है वो इसी सुरंग के रास्ते हुआ है। वो इस बात को आकर बाहर स्टाफ को बताने वाले होते हैं कि इतने में पुलिस वहाँ पहुँच जाती है। ब्रांच मैनेजर पुलिस को बताते हैं कि आज सुबह जब वो आए और लॉकर रूम को देखा तो क्या पाया। ब्रांच मैनेजर की बात सुनने के बाद पुलिस आते ही मौका वारदात यानी लॉकर रूम की तरफ़ जाती है और सब कुछ उलट पलट कर देखने लगती है। पुलिस भी लॉकर्स के नीचे बने उस गड्ढे को देखती है और समझ जाती है कि इसी सुरंग के रास्ते लूट को अंजाम दिया गया है। इससे पहले कि पुलिस उस सुरंग में दाखिल हो, पुलिस ने बैंक स्टाफ से पता लगाने को कहा कि लॉकर्स रूम के कितने लॉकर्स तोड़े गए हैं और कितने सुरक्षित हैं। पुलिस के कहे पर अमल किया जाता है और फिर लूटे हुए लॉकर्स की गिनती शुरू की जाती है। स्टाफ गिनती करता है और पता चलता है कि कुल छियासी लॉकर्स तोड़े गए हैं और इनके अंदर का सारा सामान निकाल लिया गया है।
ये सब चल ही रहा था कि ब्रांच मैनेजर देवेंद्र मलिक ने स्ट्रांग रूम की तरफ़ जाकर देखा। स्ट्रांग रूम में बैंक का सारा कैश रखा जाता है। मैनेजर को अंदेशा हुआ कि कहीं वो रूम भी तो इसी रूम की तरह लूटा तो नहीं गया। Manager Devendra Malik strong room की तरफ़ जाते हैं और ये देखकर चैन की सांस लेते हैं कि वो रूम सेफ़ था। इस रूम में लाखों रुपया शनिवार को ही रखा गया था। लेकिन मैनेजर देवेंद्र मलिक का अनुमान था कि लुटेरों ने स्ट्रांग रूम को भी तोड़ने की कोशिश तो ज़रूर की होगी। लेकिन क्योंकि स्ट्रांग रूम का दरवाज़ा और उसका लॉक सिस्टम बेहद मज़बूत था, इसलिए लुटेरे उसे तोड़ नहीं पाए और लाखों रुपया बच गया। उन्होंने यह भी अंदाज़ा लगाया कि हो सकता है कि लुटेरे स्ट्रांग रूम को खोलने में नाकाम रहे हों, इसलिए उन्होंने स्ट्रांग रूम पर अपना समय बर्बाद ना करके लॉकरों को तोड़ना ज़्यादा आसान समझा होगा, इसलिए उन्होंने इतने ज़्यादा लॉकर्स तोड़ डाले। स्टाफ के बाद पुलिस अब हिसाब लगाती है कि साढ़े तीन सौ लॉकर्स में से छियासी लॉकर्स तोड़े गए और क्योंकि इतने सारे लॉकर्स तोड़े गए हैं तो उनको तोड़ने में लुटेरों को काफ़ी समय लगा होगा। पुलिस ने इस अंदाजे से यह पता लगाया कि लुटेरे या लुटेरा जो भी है, वो ये जानता था कि बैंक लगभग डेढ़ दिन तक बंद रहने वाला था और उसने उसी समय का भरपूर फ़ायदा उठाया है। पुलिस को गोहाना नगर के सबसे पुराने बैंक से इतनी बड़ी लूट होना नामुमकिन जैसा लग रहा था। पुलिस सोच रही थी कि आज तक कभी इस तरह से कोई लूट नहीं हुई, वो भी पीएनबी बैंक में, जो लोगों की चहल पहल के बीच है और हमेशा ही लोगों से भरा रहता है। पीएनबी की इस शाखा में नगर के कुछ अच्छे पैसे वाले लोगों के खाते मुख्य रूप से थे और यह बात पुलिस जानती थी। इसलिए पुलिस को पहला शक किसी ग्राहक पर हुआ जो बैंक में आता जाता था और बैंक के हर एक कोने से वाकिफ था। इसके बाद पुलिस को दूसरा शक बैंक स्टाफ पर था, क्योंकि जिस तरह से सुरंग बनाकर लॉकर्स रूम में घुसा गया था, इस तरह की सटीक जानकारी बैंक का कोई स्टाफ ही दे सकता था। पुलिस आगे कुछ करती कि इससे पहले ही पुलिस ने स्टाफ को बैंक से बाहर जाने से मना कर दिया और सबसे पूछताछ करना शुरू कर दिया। पुलिस ने स्टाफ के मोबाइल्स, उनकी आने जाने की डिटेल्स, शनिवार के बाद कहां और किधर गए से लेकर सोमवार बैंक आने से पहले तक की सारी जानकारी लेना शुरू कर दिया था। पुलिस को कहीं ना कहीं यह यकीन था कि इस तरह की बड़ी चोरी बैंक जानकार की मदद के बिना संभव ही नहीं है और इसीलिए उनका पहला शक किसी ग्राहक से हटकर बैंक स्टाफ पर आकर अटक गया था। एक तरफ़ पुलिस पूछताछ में जुटी थी तो वहीं बैंक के बाहर लोगों की भीड़ लगने लगी थी। लूट जैसी वारदात, वो भी एक छोटे से शहर में। आखिर कहाँ छुपना था यह सब? यहाँ बैंक में पुलिस आई नहीं कि बैंक डकैती की बात आग की तरह पूरे इलाके में फैल गई। लोगों ने जब यह सुना कि बैंक डकैती हुई है, वो भी किसी ऐसे वैसे बैंक में नहीं, बल्कि सरकारी और बड़े बैंक पंजाब नेशनल बैंक में, तो सब घबरा गए।
और यह सामान्य भी था, क्योंकि पीएनबी की इस ब्रांच में ऐसा कभी कुछ हुआ ही नहीं था। लोगों में घबराहट और अपनी पूंजी को खोने का डर उन्हें बेचैन कर रहा था। जिन लोगों ने भी बैंक लूट के बारे में सुना, वो सभी बैंक के बाहर आकर खड़े हो गए। एक छोटे से इलाके में रह रहे आसपास के सभी लोगों का पैसा और उनकी बरसों की कमाई इसी बैंक में थी। किसी को नहीं पता था कि कैश लूटा गया है या जेवरात, लेकिन बैंक में बड़ी लूट हुई थी, यही जानकर लोग परेशान थे। बैंक के बाहर पुलिस देखकर लोगों को अंदाजा हो गया था कि कोई छोटी मोटी बात नहीं, बल्कि बड़ी गड़बड़ हुई है। और जब उड़ते उड़ते ये पता चला कि बैंक में बड़ी डकैती डाली गई है तो जैसे हाहाकार मच गया। सभी अपनी जमा पूंजी के लिए फिक्रमंद अपने सारे काम छोड़कर बैंक के सामने जमा होने लगे। उधर पुलिस के पसीने छूट रहे थे। ये सोचकर कि कैसे इस छोटे से इलाके में इतना बड़ा हादसा हो गया और उन्हें खबर तक नहीं लग सकी। और इधर बैंक स्टाफ पुलिस की पूछताछ से घबराया हुआ था, जबकि ब्रांच मैनेजर यह अंदाजा लगा रहे थे कि कितना क्या गायब हो गया, जो गया उससे कितना नुकसान हो गया। हालात ऐसे थे कि बैंक स्टाफ और मैनेजर के पास खुद के इन सवालों का जवाब देते नहीं बन रहा था और पुलिस इस पशुपेश में थी कि वो शुरुआत करे तो कैसे। बहरहाल, बैंक स्टाफ और मैनेजर ने लूटे गए माल का पता और उससे हुए नुकसान का पता लगाने के लिए हिसाब किताब लगाना शुरू किया और इधर पुलिस तहकीकात करने के लिए अपने घोड़े दौड़ाने लगी। पुलिस ने जल्द से जल्द बैंक के आसपास के सभी सीसीटीवी कैमरों की जाँच करने के आदेश दिए। साथ ही बैंक के आसपास रेडी लगाने वालों से पूछताछ करना शुरू कर दिया। पुलिस ने कुछ ही मिनटों में अलग अलग टीमें तैयार की और उन्हें इन्वेस्टिगेशन पर लगा दिया। पुलिस ने शनिवार से लेकर सोमवार सुबह तक बैंक के आसपास में मौजूद सबसे ज़्यादा एक्टिव मोबाइल्स की लोकेशन और नंबर खोज निकाले। सर्वेलांस के ज़रिए पुलिस ने एक्टिव मोबाइल्स के पैटर्न्स और उसको इस्तेमाल करने वालों की लिस्ट तैयार की। इसी बीच बैंक स्टाफ साढ़े तीन सौ में से टूटे छियासी लॉकरों से लूटे गए सामान की जानकारी जुटाने में लगे रहे। बैंक की तरफ़ से उन सभी छियासी लॉकरों के मालिकों के पते निकाले गए और उनसे जानकारी इकट्ठी की गई। जानकारी जुटाते जुटाते स्टाफ के पसीने छूट गए थे, लेकिन अंत में जो हाथ आया वो ऐसा था कि जिसे जानने के बाद सबके पैरों तले ज़मीन खिसक गई। आखिर ऐसा क्या पता चल गया था स्टाफ और ब्रांच मैनेजर को? क्या पुलिस की जल्दबाजी में लॉकर रूम में ही मौजूद कोई बड़ा सबूत अनदेखा रह गया था? आखिर छियासी लॉकर्स में से कितने का नुकसान हुआ था? क्या स्टाफ को मिल गया था लुटेरे का पता? जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और सुनते रहिए कुकू एफएम। सुने जो मन चाहे। एपिसोड थ्री, ये केवल लूट नहीं, ये थी देश की सबसे बड़ी लूट। गोहाना के पीएनबी बैंक के बाहर लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही थी। लोगों की लगातार बढ़ती जाती इस भीड़ को देखकर मीडिया भी आना शुरू हो गई थी और उधर छियासी लॉकरों के मालिकों से उनके लॉकर में रखे गए सामान की जानकारी इकट्ठा की गई थी।
उधर पुलिस बैंक के आसपास की जगहों पर लगातार पूछताछ करती फिर रही थी। जानकारी जुटाते जुटाते स्टाफ के पसीने छूट गए। जैसे जैसे लूट में गए माल का हिसाब लगता जा रहा था, वैसे वैसे ही स्टाफ और ब्रांच मैनेजर के चेहरे पर घबराहट बढ़ती जा रही थी। कुछ घंटों की मशक्कत के बाद ब्रांच मैनेजर के सामने लूटे गए लॉकरों में से गायब हुए माल का एस्टिमेट सामने आया। एस्टिमेट की जानकारी होते ही ब्रांच मैनेजर देवेंद्र मलिक के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। मैनेजर ने तुरंत पुलिस को यह जानकारी दी। पुलिस को जब एस्टिमेट का पता लगा तो उसने सर पीट लिया। पुलिस का रिएक्शन ठीक वैसा ही था जैसा ब्रांच मैनेजर का था। और होता भी क्यों नहीं, आखिर बैंक के लॉकरों से सौ करोड़ तक के कीमत के जेवर लूट लिए गए थे। तो अब सभी को पता था कि यह लूट कोई छोटी मोटी लूट नहीं थी, बल्कि यह पूरे सौ करोड़ की लूट थी, जिसमें अधिकतर सोने, चांदी और हीरों के जवाहरात और कुछ कैश भी शामिल था। यह खबर जैसे ही मीडिया में पहुँची तो पूरे देश में हंगामा मच गया। हर तरफ़, हर गली नुक्कड़ पर सिर्फ़ इस सौ करोड़ की लूट की खबर और चर्चाएँ चलने लगी। यह हाल तो देश भर का था, लेकिन सबसे बुरा हाल उन लोगों का था जिनके जीवन की गाड़ी कमाई इस लूट में चली गई थी। वो लोग जो इस सौ करोड़ के मालिक थे। ये बात गोहाना के घर घर तक पहुँच चुकी थी कि पीएनबी से सौ करोड़ की कीमत के जेवरात चोरों ने एक सुरंग के ज़रिए लूट लिए हैं। समय जैसे जैसे बीत रहा था, वैसे वैसे पुलिस की समस्याएँ बढ़नी शुरू हो गई। मीडिया बैंक और पुलिस से सवाल जवाब करने आ चुकी थी। लोग बैंक के सामने अपनी मेहनत की कमाई को लुटा हुआ देखकर हताश खड़े थे। कुछ लोग कभी पुलिस की तरफ़ अपने सवाल लिए जाते तो कभी बैंक मैनेजर देवेंद्र मलिक से अपने जेवरों के बारे में पूछते रहते। सौ करोड़ की कीमत के जेवर लुटेरे अपने साथ ले जा चुके थे। चूँकि रकम बहुत बड़ी थी, इसलिए बैंक मैनेजर देवेंद्र मलिक बदहवास दिखाई दे रहे थे। लेकिन साथ ही वो इस बात को लेकर अधिक परेशान थे कि वो गायब हुए जेवरों का पता कैसे लगा सकते थे, क्योंकि जेवरों के बारे में जानकारी खुद बैंकों को भी नहीं होती है। इधर बैंक मैनेजर देवेंद्र मलिक अपने आला अधिकारियों से संपर्क साधने में जुटे थे तो उधर बैंक के सामने खड़े बैंक के ये ग्राहक ये सोच सोच कर परेशान थे कि उनके जेवरों का क्या होगा। ये लोग अच्छे से जानते थे कि लॉकरों में रखा गया सामान, यानी जेवरों के बारे में बैंक को कोई जानकारी तो होती नहीं है, और बैंक में इसका हर्जाना देने का भी कोई नियम नहीं होता है, क्योंकि जेवरात रखने वाले लॉकर की जानकारी, यानी उसमें क्या है और क्या नहीं, ये सिर्फ़ ग्राहक को ही पता होता है। इसलिए बैंक का इससे कोई लेना देना नहीं होता। और यही बात सोचकर बैंक के सामने खड़े पीड़ित लोग बेचैन थे। उनके पास सवालों के ढेर थे और आँखों में आँसू।
बैंक के सामने खड़े पीड़ित लोग न सिर्फ़ परेशान थे, बल्कि उनके मन में बैंक की लापरवाही को लेकर गुस्सा भी था। सभी जानते थे कि बैंक में लॉकरों को रखने की ठोस सुरक्षा नहीं थी। यहाँ तक कि लॉकरों के कमरे में लगा सीसीटीवी कैमरा भी काम नहीं करता था। पीड़ितों ने पुलिस से शिकायत करना शुरू कर दिया। धीरे धीरे शिकायतकर्ताओं की संख्या बढ़ने लगी और यह देख पुलिस अपना आपा खोने लगी। बैंक की लापरवाही के खिलाफ लोगों ने हंगामा करना शुरू कर दिया था। लोग बैंक के आगे धरना देने की धमकियाँ देने लगे थे। माहौल देखकर पुलिस ने पहले लोगों को सब्र से काम लेने को कहा और उन्हें पुलिस को काम करने देने की बात करते हुए सभी को साइड करने लगी। उधर बैंक के अंदर लॉकर रूम में जाकर पुलिस अपनी तफ्तीश शुरू कर चुकी थी। पुलिस ने लॉकर रूम से फिंगरप्रिंट बरामद किए और सबूत के तौर पर मिली सुरंग का मुआयना करने की तैयारी की। चूँकि पुलिस इस बात से अनजान थी कि वो सुरंग सेफ़ है या नहीं, इसलिए पुलिस को सुरंग के अंदर जाने से पहले कई अनुमान लगाने और उन्हें परखने का काम करना पड़ा। लेकिन पुलिस के पास समय नहीं था, इसलिए तय हुआ कि सुरंग में उतरा जाए। अब पुलिस सुरंग में जाने के लिए तैयार थी और तमाम संभावनाओं को साइड में रखते हुए टॉर्च की रोशनी में पुलिस टीम के दो सदस्य उस सुरंग में उतरने के लिए तैयार होते हैं। सुरंग का गहरा अंधेरा और उसके अंदर अंदाजे से परे सामने आने वाली परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए पुलिस टीम के लोग आगे आगे बढ़ने लगे। सुरंग में जाते ही पुलिस को अंदाज़ा हो गया कि इसमें एक आदमी के बैठने या उसके रेंग कर जाने की भरपूर जगह थी। इस आधार पर पुलिस ने माना कि लुटेरों ने इसी सुरंग से सारा माल निकाला होगा। यानी अगर वो एक आदमी होगा तो भी बोरियों को भर भर कर एक एक करके आराम से सारा माल सुरंग से निकाल सकता था। और यदि वो कई थे तो भी बहुत आसानी से बोरियों के साथ कोई भी आदमी रेंगते हुए सुरंग से निकल सकता था। इस हिसाब से पुलिस ने अंदाज़ा लगाया कि यह सुरंग अंदर से करीबन ढाई फीट चौड़ी थी। इसे बड़े ही परफेक्ट तरीके से बनाया गया था। यानी पुलिस ये मानकर चल रही थी कि इसे बनाने में जल्दबाजी तो बिल्कुल भी नहीं दिखाई गई थी, बल्कि सुरंग को खोदने में काफ़ी समय लिया गया होगा। साथ ही पुलिस ने इस बात पर भी गौर किया कि इस सुरंग के अंदर से पानी की पाइप्स और कुछ तारे भी जा रहे थे, लेकिन दोनों ही बिना डैमेज के दिखाई दे रहे थे। इस आधार पर माना गया कि ज़रूर इस सुरंग को किसी ट्रेंड व्यक्ति ने खोदा होगा। सुरंग की बनावट और इसको खोदते हुए रखी गई सावधानी को देखते हुए पुलिस ने अंदाज़ा लगा लिया था कि इस लूट में किसी गिरोह का हाथ है, या इसमें कुछ ऐसे जानकार और अनुभवी लोग शामिल हैं जिन्हें एक एक इंच की खबर अच्छी तरह से थी। एक परफेक्ट जगह चुनकर एक परफेक्ट सुरंग बनाना किसी प्रोफेशनल का ही काम लग रहा था। सुरंग से जब पुलिस ने चलना शुरू किया, तब यह भी देखा गया कि कितने समय में कितने कदमों के साथ इस सुरंग से पार हुआ जा सकता है।
ज़ाहिर है, लुटेरा या लुटेरे टाइम मैनेजमेंट के अनुसार अपना सारा काम कर रहे थे, क्योंकि उन्होंने लूट के लिए जो दिन चुने और जिस तरह से सुरंग को खोद कर बनाया तो वो ये बताता है कि लूटने वाले सब कुछ कैलकुलेट करके चल रहे थे। पुलिस सुरंग के दूसरे सिरे की तरफ़ पहुँचने वाली थी। इस बीच पुलिस ने सुरंग में दाखिल होने से पहले कदम और समय दोनों देखना शुरू किया, जिससे उन्हें पता चला कि बैंक लॉकर से होते हुए सुरंग से सत्तावन से उनसठ मिनट तक आसानी से निकला जा सकता है। और इस दौरान यह भी अनुमान लगाया गया कि सुरंग करीबन सौ कदम की दूरी तय करती है। अब पुलिस के लिए एक और परेशानी बढ़ गई। पुलिस को जैसे ही इस सुरंग से निकलने में लगे समय और इसकी बैंक से दूरी का अंदाज़ा हुआ, पुलिस की हालत हो गई पतली। बैंक से मात्र सौ कदमों की दूरी पर बनी सुरंग के बारे में कैसे उनके सर्विलांस एक्सपर्ट्स को खबर नहीं हुई, ये सोचकर पुलिस परेशान हुए जा रही थी। लेकिन शायद पुलिस के सामने यही एक बड़ी आफत आन खड़ी नहीं हुई थी, बल्कि अभी तो जो उनके सामने आने वाला था वो कहीं ज़्यादा शॉकिंग था। पुलिस को सुरंग का दूसरा सिरा मिल चुका था। टीम के दोनों सदस्य बाहर निकल रहे थे। टॉर्च की रोशनी से निकल जैसे ही उन्हें दिन का उजाला छूता है तो जैसे उनकी हैरानी बढ़ जाती है। पुलिस टीम के दोनों सदस्य इस सुरंग के सिरे से बाहर निकलते हैं। बाहर निकलते ही उनके सामने जो नज़ारा होता है वो उन्हें परेशान कर देता है। वो चारों तरफ़ नज़र दौड़ाते हैं और जो कुछ उनके सामने आता है वो उन्हें लुटेरों के बारे में फिर से सोचने पर मजबूर कर देता है। लेकिन आखिर ऐसा था क्या उस सुरंग के सिरे के पार? आखिर क्या देख लिया था पुलिस ने? क्या सुरंग के सिरे पर ही पुलिस को मिल गए थे बैंक लुटेरे? क्या सिरे से ही खुल जाएगा लूट का बुना हुआ ये जाल? पूरा जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ कुकू एफएम पर। सुने जो मन चाहे। एपिसोड फोर, सुरंग बनी गवाह। बैंक की सौ करोड़ की लूट का पता लगाने के लिए पुलिस लॉकर्स के नीचे बनी सुरंग में अपनी टीम के दो लोगों को उतार चुकी थी और वो लोग तकरीबन सत्तावन से उनसठ मिनट में सुरंग के दूसरे सिरे पर पहुँच गए थे। सुरंग के दूसरे सिरे पर पहुँचते ही टीम के दोनों सदस्य हैरान थे। उनके सामने जो था वो उनके अंदेशों को और गहरा कर रहा था। उन्होंने देखा कि सुरंग के सिरे से जहाँ वो बाहर निकले हैं वो एक घर था, पुराना घर, जिसमें हर तरफ़ मिट्टी फैली हुई थी। ज़ाहिर है पुलिस को यह समझते देर नहीं लगी कि लूट करने वाले या वालों ने सुरंग खोदकर मिट्टी यहीं डाली थी। हालाँकि वो इसे कहीं और डाल सकते थे, लेकिन शायद उन्होंने इस मकान को इसलिए भी चुना क्योंकि यह खाली पड़ा एक बंद मकान था। साथ ही पुलिस के लगाए अंदाज के अनुसार यह सुरंग बैंक से केवल सौ कदम की दूरी पर बनाई गई थी। पुलिस सकते में थी कि कैसे बैंक से मात्र सौ कदम की दूरी पर बने इस घर से बैंक लूटने की इतनी बड़ी साजिश को अंजाम दिया गया और किसी को कानों कान खबर तक नहीं हो पाई।
police team के दोनों लोग वहाँ उस घर से वापस निकलकर बैंक की तरफ़ जाते हैं और वहाँ से पूरी टीम को इस घर तक लाते हैं। यह घर काफ़ी पुराना लग रहा था और अब पुलिस को पता लगाना था कि आखिर यह घर किसका था। पुलिस ने जाँच पड़ताल शुरू की, आसपास के लोगों से पूछा तो पता चला कि यह घर करीब पाँच साल से ज़्यादा समय से खाली पड़ा था। इसका मकान मालिक भी यहाँ सालों से नहीं आया था और यहाँ कहीं आसपास भी रहता नहीं था। यह मकान ना तो कभी किराए पर दिया गया था और ना ही इसकी देखभाल की गई थी। इसे बस ऐसे ही बंद करके छोड़ दिया गया था। तो अब पुलिस ने अंदाज़ा लगाया कि चूँकि यह घर बंद पड़ा हुआ था, इसलिए लूट करने वालों ने इस बारे में जानकारी हासिल की होगी और यहाँ कोई आता जाता भी नहीं है तो इसलिए इस घर को सुरंग बनाने के लिए उन्होंने चुन लिया होगा। पुलिस ने यहाँ एक बात और समझी कि लूट करने वाला कोई एक नहीं था, हो ही नहीं सकता था, क्योंकि जिस अंदाज में सुरंग खोदकर यहाँ इस बंद पड़े मकान का इस्तेमाल किया गया है, उससे यह लगता है कि लूट करने वाले एक या दो नहीं, बल्कि कई थे। अब पुलिस को और सबूत चाहिए थे। तो पुलिस ने घर के एक एक कोने को देखना शुरू किया। जहाँ से सुरंग बनाई गई थी, उसके आसपास और घर के दूसरे कमरों में मिट्टी फैली पड़ी थी। मिट्टी को प्लास्टिक के कट्टों में भरकर पास वाले कमरे में डाला जाता था। एक कमरा तो मिट्टी से लगभग पूरा भर चुका था। पुलिस को मौके से एक लोहे के कटर का ब्लेड, एक जलती हुई टॉर्च, पाँच से छह प्लास्टिक के कट्टे मिले। इसके अलावा बीड़ी के बंडल और माचिस भी बरामद हुई। लुटेरे बेहद चालाक थे। उन्होंने कमरे की खिड़कियों पर कार्डबोर्ड चिपका रखे थे, ताकि बाहर से उनकी गतिविधियों पर किसी की नज़र ना पड़े। पुलिस मिट्टी को कुरेद कुरेद कर कोई सबूत खोजने की कोशिश करने लगी। तभी इस तहकीकात के बीच पुलिस को कुछ जला हुआ कचरा मिला। पुलिस ने देखते ही भांप लिया कि यह कचरा लूट के बाद जलाया गया है। इस कचरे में पुलिस एपिसोड फाइव, दस लाख के इनाम ने बदला ईमान। सोनीपत गोहाना के पुराना बस स्टैंड स्थित पंजाब नेशनल बैंक से हुई सौ करोड़ की लूट के 24 घंटे बाद पुलिस के पास लुटेरों को लेकर कोई ठोस सबूत नहीं था। अब तक पुलिस अंदेशों की आड़ में दौड़ रही थी, लेकिन हाथ कुछ न आ सका था। हार कर जब पुलिस को कुछ न समझ में आया, तब पुलिस ने बनाई एक योजना और उस योजना के तहत पुलिस ने एक घोषणा कर दी। पुलिस ने मीडिया के सामने घोषणा की कि जो भी बैंक डकैती के बारे में जानकारी देगा, उसे इनाम के तौर पर 10 लाख रुपए दिए जाएँगे। पूरे देश में चर्चा का मुद्दा बने इस 100 करोड़ की बैंक रॉबरी के बारे में जानकारी देने वाले को पुलिस ने 10 लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा क्या की, जैसे सुलगती हुई आग में एक तीली लगा दी। लूट की चर्चाओं के गर्म बाज़ार में ऐसा कौन ना होगा जो ये दस लाख रुपए हासिल ना करना चाहता हो, और फिर वो कोई लुटेरा भी क्यों ना हो। यही सोचकर ही पुलिस ने एक तीर अंधेरे में चला दिया और अब वो इंतज़ार कर रही थी कि कब कोई इस तीर से घायल हो जाए। इनाम की घोषणा के बाद भी जब शाम तक पुलिस को कोई जानकारी नहीं मिली, तब पुलिस ने कहीं ना कहीं उम्मीद का दामन छोड़ ही दिया था।
लेकिन शायद होनी को कुछ और मंजूर था। इसीलिए तो 29 अक्टूबर की रात जब हरियाणा पुलिस गोहाना के पीएनबी बैंक में हुई 100 करोड़ की डकैती की गुत्थी की डोर को एक एक करके अलग करने में लगी थी, तब पुलिस के पास एक अनजान शख्स का कॉल आता है। इनाम की घोषणा के बाद से पुलिस लगातार ऐसे फोन कॉल का वेट कर रही थी और उस रात पुलिस का इंतजार खत्म हो गया। फोन करने वाले अनजान शख्स ने पुलिस को बताया कि वो बैंक लूटने वालों को जानता है। उसने बताया कि उसने उन्हें देखा है और अपने मुंह से बैंक लूटने की बात को कबूल करते हुए सुना भी है। उस अनजान शख्स ने यह भी बताया कि बीती रात वो लुटेरे उसके सामने ही बैठे थे और लूट की इस घटना पर हंस रहे थे। और फिर उस शख्स ने यह भी बताया कि वो लुटेरे पुलिस को कहां मिलेंगे। उसने बताया कि जिस बैंक में लूट हुई है उसी बैंक के आगे करीब 500 किलोमीटर की दूरी पर एक गांव है, कटवाल, जहां 100 करोड़ की इस लूट में शामिल दोनों लुटेरे रहते हैं। साथ ही उस शख्स ने उन दोनों के नाम भी बताए और यह भी कहा कि यह खबर सौ फीसदी पक्की है। पुलिस जो अंधेरे में किसी उम्मीद के किरण की खोज में बैठी थी, उसे यह फोन कॉल एक बड़ी लीड लगी। हालांकि पुलिस ने यह भी सोचा कि कहीं यह पुलिस को भटकाने के लिए तो नहीं किया गया है, क्योंकि जिस तरह की सटीक जानकारी देने की उस शख्स ने बात की थी वो उस पर शक पैदा कर रही थी। लेकिन ऐसे समय में जब पुलिस के पास कोई खास सबूत था नहीं और मामले की सारी कड़ियां अलग अलग दिशाओं में उलझी पड़ी थी, तब इस कॉल को सीरियसली लेने के अलावा पुलिस के पास और कोई चारा भी नहीं था। तो अब पुलिस के पास एक लीड थी जो अगर सही साबित होती है तो आने वाले घंटों में पुलिस इस लूट के मुजरिमों को पकड़ लेगी। तो पुलिस ने बिना समय गवाए अपनी एक टीम को खोजबीन के लिए कटवाल गांव भेज दिया। पुलिस के लिए कटवाल गांव पहुंचकर लुटेरों को ढूंढना ज्यादा मुश्किल नहीं रहा, क्योंकि जिस शख्स ने पुलिस को फोन करके ये लीड दी थी उसने न सिर्फ उन दोनों लड़कों के नाम बताए थे, बल्कि उनका पूरा हुलिया, कदकाठी, उनकी उम्र, उनका पेशा और उनके परिवार आदि की पूरी जानकारी पुलिस को बता दी थी, जिसके आधार पर पुलिस ने गांव में न सिर्फ खोजबीन की बल्कि धरपकड़ चालू कर दी। पुलिस को गांव में पहुंचे देर भी नहीं हुई थी कि उन लड़कों को शायद इसका अंदाजा हो गया था, इसीलिए वो दोनों जब भागने की फिराक में थे तब पुलिस ने उन दोनों लड़कों को धर दबोचा। गांव कटवाल से दोनों लड़कों को पकड़ने के बाद पुलिस उन्हें पुलिस स्टेशन लेकर आती है और पूछताछ करती है, लेकिन वो दोनों लड़के पुलिस के हर सवाल को सिरे से खारिज कर देते हैं। पुलिस अपनी पूछताछ जारी रखती है और जब उन्हें समझ में आ जाता है कि ये दोनों लड़के बिना जोर आजमाइश के सच नहीं बोलने वाले, और तब पुलिस उन पर दबाव डालना शुरू करती है। शुरू में और कुछ समय तक दोनों अपना मुंह नहीं खोलते, लेकिन जब पुलिस सख्ती से काम लेती है तब टॉर्चर से बचने के लिए आखिरकार दोनों लड़के सच उगल देते हैं। दोनों लड़के ये कबूल कर लेते हैं कि वो उस बैंक रॉबरी में शामिल थे। पुलिस उनसे लूटे गए माल के बारे में पूछती है, जिसके जवाब में वो बताते हैं कि उनके पास पूरा तो नहीं लेकिन कुछ लूटा हुआ माल है, जिसे उन दोनों ने गांव की ईंट की भट्टियों में अलग अलग जमीन के नीचे छुपाया हुआ है।
इसके बाद पुलिस एक बार फिर कटवाल गाँव जाती है और उन लुटेरों की निशानदेही पर गाँव की ईट भट्टियों से लूटा हुआ माल बरामद करती है। पुलिस को इन अलग अलग भट्टियों से करीब साढ़े आठ किलो सोने के जेवरात मिलते हैं और कुछ कैश भी। करीब साठ हज़ार रुपए भी दोनों लड़कों में से एक के पास से बरामद होते हैं। पुलिस बरामद माल के साथ वापस आती है और यह जानकारी मीडिया को देती है। साथ ही पुलिस ये भी घोषणा करती है कि आने वाले कुछ घंटों में ही वो इस मामले को पूरी तरह से सुलझा लेगी। पुलिस से मिली जानकारी मीडिया के ज़रिए देश के कोने कोने में लोगों तक पहुँचती है और लोग पुलिस की तारीफ़ करने लगते हैं। और हो भी क्यों ना, देश की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी की पहेली को पुलिस ने बेहद कम समय में लगभग सुलझा ही लिया था। उधर मीडिया में जब दो लुटेरों को पकड़ लेने की बात आती है, तब बैंक के सामने पीड़ित लॉकर धारक अनिश्चित काल के लिए धरने पर बैठ जाते हैं। बैंक की लापरवाही के खिलाफ नारे लगाते पीड़ित लोग पुलिस पर लगातार प्रेशर बढ़ाते जा रहे थे। इस बीच कुछ पीड़ितों ने मिलकर बैंक के खिलाफ लापरवाही बरतने के चलते बैंक अधिकारियों पर मामला दर्ज कर दिया। पीड़ित लॉकर धारक केवल यहीं तक नहीं रुके। उन्होंने हरियाणा सीएम मनोहर लाल खट्टर तक अपनी बात पहुँचाने के लिए ज़ोर शोर से प्रदर्शन करने लगे। एक तरफ़ पुलिस दो लुटेरों से पूछताछ कर रही थी तो दूसरी तरफ़ पीड़ित लोग पुलिस और बैंक अधिकारियों के बीच साठगांठ की बात करने लगे थे। पीड़ित लोगों का आरोप था कि कहीं ना कहीं इस बड़ी लूट में बैंक का कोई अधिकारी शामिल है और इसीलिए पुलिस उसे बचाने के लिए परपंच रच रही है। पुलिस पर लगातार लगते इस तरह के आरोप और बैंक के सामने प्रदर्शन करते पीड़ित परिवार मामले को उलझाते जा रहे थे। उस माहौल को देखते हुए पुलिस की ज़िम्मेदारी हो गई थी कि वो जल्द से जल्द पकड़े गए उन दोनों लड़कों के बाकी साथियों की जानकारी हासिल कर ले। अब आगे पुलिस के पास कई चुनौतियाँ थी, लेकिन सबसे पहले उन्हें लूट में शामिल पकड़े गए दोनों लड़कों से उनके साथियों के बारे में जानना था। फ़िलहाल बाकी के लुटेरों को पकड़ना ही पुलिस का मुख्य लक्ष्य था। अब पुलिस अपनी पूछताछ को आगे बढ़ाती है और उन लड़कों से ये पता लगाने की कोशिश करती है कि इस लूट में उनके बाकी साथी कौन है। पुलिस की लगातार पूछताछ के बाद भी जब वो दोनों लड़के अपना मुँह नहीं खोलते, तब एक बार फिर पुलिस सख्ती का सहारा लेती है और आखिरकार वो दोनों लुटेरे पुलिस के सामने हथियार डाल देते हैं। उनके मुँह खोलते पुलिस को जो जानकारियाँ मिलती हैं, उससे पुलिस एक बार फिर पूरी तरह से चौंक जाती है, क्योंकि इस बार कुछ ऐसा हुआ था जिसके बारे में पुलिस सोच भी नहीं पाई थी। लेकिन आखिर ऐसा हुआ क्या था? क्या पुलिस से कोई गलती हो गई थी? क्या बाकी के साथियों का नाम पुलिस के लिए जाना पहचाना था? कौन थे वो लोग जिसके बारे में पकड़े गए लुटेरों ने बताया? क्या यहाँ पुलिस ने सुलझा ली थी इस सौ करोड़ की लूट की गुत्थी? जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए कुकू एफएम पर। सुने जो मन चाहे।
एपिसोड सिक्स, पुलिस के हत्थे चढ़े लुटेरे। पंजाब नेशनल बैंक में हुई सौ करोड़ की रॉबरी को 48 घंटे बीत चुके थे और पुलिस के पास था बैंक से लूटे गए माल का छोटा सा हिस्सा और लूट में शामिल दो लुटेरे, जिनसे पूछताछ करती पुलिस को आखिरकार उनसे सच निकलवाने के लिए टॉर्चर का सहारा लेना पड़ा। पुलिस की इस दर्द भरी सख्ती के आगे वो दोनों लुटेरे ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए और उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। पुलिस को तो इसी पल का कब से इंतज़ार था और अब पुलिस बैंक लूट में शामिल बाकी के लोगों का नाम जान चुकी थी। पुलिस को उन दो लुटेरों ने बताया कि इस बड़ी लूट में उनके साथ तीन लोग और शामिल थे। इन तीनों में से एक उनके ही गाँव का था और बाकी के दो आपस में रिश्तेदार थे। वो दोनों जो रिश्तेदार थे, वही इस लूट की योजना को लेकर उनके पास आए थे और पैसे का लालच देकर उन्हें अपने साथ आने को कहा था। उन्होंने यह भी बताया कि सुरंग का आइडिया किसका था और उसे किस तरह से खोदा गया। उन दोनों ने बताया कि इस लूट में तीन और लोग शामिल थे। उन दोनों ने लूट में शामिल बाकी तीनों लोगों के नाम भी बताए और यह भी बताया कि वो कहाँ मिलेंगे। दोनों ने पुलिस को यह भी बताया कि वो खाली पड़ा बंद मकान आखिर उन्होंने सुरंग के लिए चुना क्यों। पुलिस के सामने उन सारे सवालों के जवाब हाजिर थे, जिनके पीछे वो पिछले दो दिनों से लगी हुई थी। लेकिन इससे पहले कि पुलिस उन सारे सवालों के जवाब उन दोनों मुजरिमों से पूछती, पुलिस ने उससे पहले लूट में शामिल इनके बाकी के साथियों को पकड़ना ठीक समझा और पुलिस उन तीनों को पकड़ने के लिए जाल बिछाती है। गोहाना से लेकर कटवाल गाँव तक पुलिस कई टीमें बनाकर जगह जगह छानबीन के लिए भेज देती है। स्थानीय लोगों से आसपास बाजारों में और लगभग हर जगह पर पुलिस छापेमारी शुरू कर देती है। पुलिस लगातार लोगों से पूछताछ करती है, अपने खबरियों की मदद लेती है और सर्विलांस के ज़रिए तीनों मुजरिमों को पकड़ने में लग जाती है। एक एक कर जैसे जैसे पुलिस को सुराग मिलते रहते हैं, पुलिस वहाँ जाती है और उन लुटेरों को पकड़ने की कोशिश करती है और इसी बीच पुलिस को कटवाल गाँव से ही बाकी के दो और लुटेरे मिल जाते हैं। इन दो लुटेरों के पुलिस की पकड़ में आते ही मीडिया सक्रिय हो जाती है और हर चैनल पर सौ करोड़ की लूट के मुजरिमों को पकड़ लिया गया है, ये बताते हुए हेडलाइंस चला दी जाती हैं। अभी पुलिस को कुछ घंटे ही हुए थे इन दो और लुटेरों को पकड़े हुए कि पुलिस को एक और बदमाश के उसी की गाड़ी में मृत मिलने की खबर मिलती है। पुलिस अफरा तफरी में मौके पर पहुँचती है तो पाती है कि अपनी ही गाड़ी के अंदर उस बदमाश ने जहर खाकर खुदकुशी कर ली थी। पुलिस उस लाश की शिनाख्त करने के लिए उसे अपने साथ पुलिस स्टेशन लाती है और पकड़े गए चारों बदमाशों से उस लाश की पहचान करने को कहती है और फिर पुलिस को वो मिलता है जिसका बैंक रॉबरी में मुख्य रूप से हाथ था। ये शख्स कोई और नहीं बल्कि बैंक डकैती का mastermind था। अब पुलिस के सामने पूरा कांड परत दर परत खुलता चला जाता है। ये शख्स जो खुद के पकड़े जाने के डर और शर्म की वजह से जहर खाकर खुदकुशी कर लेता है, दरअसल वही बैंक रॉबरी का mastermind महिपाल था। यह खबर जल्दी ही लोगों के बीच पहुँच जाती है और इससे पहले कि पुलिस सारी गुत्थी सुलझाती, उससे पहले ही पुलिस के लिए एक नई आफत आन खड़ी होती है।
पुलिस जिसे mastermind बता रही है, उसने जहर खाकर आत्महत्या कर ली थी और बैंक का पूरा स्टाफ इस तरह की खबरों से सकते में आ गया था। उधर बैंक के बाहर धरने पर बैठे लोग बेकाबू होने लगे थे। लोगों ने हंगामा मचाना शुरू कर दिया था। उन्हें लगने लगा था कि चूँकि लूट का mastermind मर चुका है तो अब पुलिस मामले को जल्दी दबा देगी, इसलिए पुलिस से सवाल किए जाने लगे। मीडिया महिपाल की मौत पर पुलिस के लापरवाह होने का आरोप लगाने लगी। देश भर से पुलिस को जनता के रोष का सामना करना पड़ रहा था। मीडिया अपने कयासों यानी स्पेकुलेशन से पुलिस को ही कटघरे में खड़ा कर रही थी तो वहीं पीड़ित लोग बैंक के अधिकारियों के लूट में शामिल होने और पुलिस द्वारा गुमराह करने के आरोप लगा रहे थे। लेकिन इन हालातों में भी पुलिस ने अपना सब्र नहीं खोया और वो अपना काम करती रही। अब पुलिस की गिरफ्त में पाँच में से चार मुजरिम थे और अब यह मामला सबके सामने खुलने वाला था। पुलिस ने इस बैंक रॉबरी के मुजरिमों के रूप में पाँच लोग, जिनमें से एक ने आत्महत्या कर ली थी, को छोड़कर चार लोगों को पकड़ लिया था। एक महिपाल जिसकी मौत हो चुकी थी और बाकी के चार में से दो मुजरिम, सुरेंद्र और बलराज, 29 अक्टूबर की रात आए, उस अनजान शख्स के फोन कॉल की निशानदेही पर पकड़े गए थे और उसके बाद दो और मुजरिम, सतीश और राजेश, धरपकड़ के दौरान पकड़े गए। पांचवा और लूट का mastermind बताया जा रहा मुजरिम महिपाल अब इस दुनिया में नहीं था। तो अब पुलिस ने इस घटना का पूरा चिट्ठा जानने के लिए पकड़े गए चार बदमाशों में से एक एक कर पूछताछ करनी शुरू कर दी। पुलिस की पूछताछ से पता चला कि खुदकुशी करने वाला महिपाल एक प्रॉपर्टी डीलर था और जिस मकान से होकर बैंक तक सुरंग खोदी गई थी, वो मकान इसी महिपाल का था। उसने बंद पड़े अपने मकान को इसलिए घटना का गढ़ चुना क्योंकि वो कई सालों से बंद था और वहाँ आसपास के सभी लोग ये बात अच्छी तरह से जानते थे कि वहाँ कोई आता जाता नहीं है। बदमाशों ने यह भी बताया कि महिपाल ने ही सभी को पैसे का लालच दिया था। उसने ही बताया था कि करोड़ों की लूट होने वाली है और सबको इतना पैसा मिलेगा कि वो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा होगा। इतना ही नहीं, महिपाल ने इस लूट के लिए कड़े नियम भी बनाए थे, जिसकी वजह से लगभग दो महीने की कोशिश और मशक्कत के बाद जब उन्होंने लूट को अंजाम दिया, तब तक उनके इस प्लान के बारे में किसी को भी जरा सी भी भनक नहीं लगी। बदमाशों ने इस बात को कबूल किया कि उन्होंने लॉकर रूम के साथ साथ कैश रूम को भी तोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन वो उनसे टूट नहीं पाया था और क्योंकि उनके पास समय कम था, इसलिए उन्होंने लॉकर तोड़कर गहने निकालना ही सही समझा। उन्होंने ये बात भी मानी कि उन्होंने खुदाई के बाद इस्तेमाल हुए सामान को जलाया था, जिसके निशान पुलिस को पहले ही investigation के दौरान मिल चुके थे। पुलिस के सामने बैंक रॉबरी की पूरी कहानी खुल चुकी थी और इसके साथ ही उनके पास लूट का पूरा माल भी मौजूद था। पुलिस ने बहत्तर घंटों में इस लूट की वारदात का खुलासा कर दिया था और वो भी मीडिया पीड़ितों और देश भर से मिल रहे लगातार बढ़ते प्रेशर के बीच। अब पुलिस सभी के सामने बैंक रॉबरी से जुड़ी सारी जानकारी और सवालों के जवाब रखना चाहती थी। पुलिस ने बदमाशों को गिरफ्तार करने के बाद उनकी निशानदेही पर जो लूट का सामान बरामद किया था, उसकी नापतोल कराकर पुलिस ने उसे मीडिया के सामने रखने का फैसला किया।
साथ ही तय किया गया कि पुलिस मीडिया कॉन्फ्रेंस के दौरान ही इस बैंक रॉबरी की पूरी कहानी देश के सामने रखेगी। लेकिन इससे पहले पुलिस को एक अहम काम करना था। वो ये कि बैंक के सामने धरना दे रहे पीड़ित परिवारों को उनकी पाई पाई लौटाने का आश्वासन दिया जाए। लेकिन पुलिस ने सिर्फ़ ऐसा नहीं किया, बल्कि पुलिस ने उन सभी को यह समझाया कि आपके सवालों का जवाब पुलिस आपको देगी और मीडिया के सामने ही आपके माल को नाप कर तोल कर भी दिखाएगी, ताकि सभी इस बात से निश्चिंत हो जाएँ कि उनका पैसा, उनकी जमा पूंजी उनके सामने है और वो सभी को लौटाई जाएगी। तो तय किया गया कि पुलिस ने सभी बड़े चैनलों को प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आमंत्रित किया और तय समय अनुसार पुलिस मीडिया के सामने प्रस्तुत हुई। पुलिस के सामने बड़ी संख्या में मीडिया कर्मियों की भीड़ थी और सैकड़ों सवाल उनके लिए तैयार खड़े थे। और जैसे पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आती है, सवालों की बौछार शुरू हो जाती है। लेकिन पुलिस किसी का जवाब देती, उससे पहले देश की सबसे बड़ी बैंक डकैती को किस तरह से और कितनी प्लानिंग के बाद अंजाम दिया गया, ये सभी को बता देना चाहती थी। द ग्रेट bank robbery को कैसे दिया गया था अंजाम? कौन था सुरंग खोदने वाला महारथी? किस तरह करोड़ों का माल चंद घंटों में लूट लिया गया? आखिर किन रहस्यों से पर्दा उठाने वाली थी पुलिस? जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए कुकू एफएम पर। सुने जो मन चाहे। एपिसोड सेवन, इकबाल जुर्म। गोहाना के पीएनबी बैंक में 125 फीट की सुरंग के ज़रिए 100 करोड़ की लूट को अंजाम देने वाले बदमाश अब पुलिस के शिकंजे में थे। उनका खेल पुलिस ने बहत्तर घंटों के अंदर ही खत्म कर दिया था। पुलिस ने लूट में शामिल पाँच लुटेरों को पकड़ लिया था। इनमें से एक ने, जिसे पुलिस पूरी घटना का mastermind बता रही थी, उसने पुलिस के पकड़े जाने से पहले ही जहर खाकर अपनी जान दे दी थी। बचे चार बदमाशों से पुलिस ने लूट का सारा माल बरामद कर लिया था और उन्होंने कैसे लूट की पूरी साजिश को एक सुरंग के ज़रिए अंजाम दिया, ये पुलिस अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए देश के सामने रखनी जा रही थी। पुलिस ने आरोपियों को मीडिया के सामने खड़ा किया और लूट के पूरे माल को भी सभी के सामने रख दिया। अब पुलिस ने बताया कि कैसे बदमाशों ने खुद अपने मुँह से स्टेप बाय स्टेप पूरी कहानी उगल दी और जो कहानी सामने आई वो कुछ इस तरह थी। तो इकबाल बयान ऐसे शुरू होता है कि लूट का mastermind कहा जाने वाला महिपाल अपने रिश्तेदार यानी साले सतीश के साथ मिलकर पानीपत में ही प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करता था। कुछ सालों तक दोनों ने साथ में किया और इसी बीच उन्हें प्रॉपर्टी डीलिंग के इस काम में कोई बड़ा नुकसान हो गया। अब जब नुकसान हुआ तो दोनों इसकी भरपाई करने के बारे में सोचने लगे। उन दोनों को नुकसान चुकाने की बहुत जल्दी थी। अगर वो ऐसा नहीं करते तो उन पर बड़ी आफत आ सकती थी। दोनों ने हर तरह के तिकड़म लगाकर देख लिए, लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं आया। आखिरकार एक दिन महिपाल के दिमाग में उसके घर के ही पास जो पंजाब नेशनल बैंक था, उसमें डाका डालने का प्लान आया।
महिपाल ने इस बारे में अपने साले सतीश से बात की और उसे पूरा प्लान बताया। सतीश को अपने जीजा की बात पसंद आई, क्योंकि ये पैसा कमाने का शॉर्टकट था, इसलिए दोनों इस काम को अंजाम देने के बारे में लगातार विचार विमर्श करने लगे। बातचीत के बाद महिपाल ने तय किया कि डकैती डाली जाएगी और जो भी पैसा आएगा उससे पहले अपना नुकसान पूरा किया जाएगा और उसके बाद आगे कुछ और बढ़िया किया जाएगा। सतीश ने भी महिपाल की हाँ में हाँ मिला दी और अब दोनों जीजा साले तय करते हैं कि वो दोनों बैंक लूटेंगे। पहले प्लान बनाया जाता है कि इस बैंक को छत के रास्ते उतरकर लूटा जाएगा, लेकिन फिर सोचा गया कि नहीं, ऐसा करने पर लोग देख लेंगे। दिन में ऐसा करना संभव नहीं होगा और रात में अगर ऐसा कुछ करते हैं तो आसपास इतनी रोशनी होती है कि कोई भी आसानी से देख लेगा और पकड़े जाएँगे। फिर तय होता है कि बैंक की दीवार में सेंध लगाई जाएगी, लेकिन फिर यह कहा जाता है कि दीवार तोड़ेंगे तो कंपन होगा, आवाज होगी, लोगों को पता लग जाएगा और फिर एक बार प्लान कैंसिल हो जाता है। लेकिन फिर महिपाल अपना मास्टर स्ट्रोक फेंकता है और प्लान किया जाता है कि बैंक में सुरंग के रास्ते दाखिल हुआ जाएगा और वहीं से लूट को अंजाम देकर वहीं से वापसी भी की जाएगी। यह प्लान दोनों को बहुत बढ़िया लगता है और दोनों प्लान को आगे बढ़ाते हुए बैंक की रेकी करना शुरू कर देते हैं। तय किया गया कि किसी न किसी काम के बहाने से बैंक के अंदर जाया जाएगा और बैंक का लॉकर कहाँ है, स्ट्रांग रूम कहाँ है, इसका पता लगाया जाएगा। अब चूँकि सुरंग खोदनी थी इसलिए लॉकर रूम तक जाकर देखना जरूरी था, इसलिए महिपाल ने बैंक अकाउंट खोला और फिर बैंक लॉकर में जाकर वहां कितनी जगह है और कहां सुरंग बनाई जाएगी इस बारे में पता किया। महिपाल महीने भर से बैंक से जुड़ी सभी तरह की संभावनाओं पर काम कर रहा था और फिर आगे प्लान के अनुसार महिपाल ने सुरंग खोदने के लिए बैंक से कुछ ही दूरी पर बंद पड़े अपने घर का सहारा लिया और वहां से ही इस लूट की नींव रखी गई। महिपाल ने सतीश को समझाया कि कैसे मकान के दरवाजों से नहीं बल्कि उसकी खिड़कियों से अंदर आना है और कोई बाहर से अंदर होने वाली हरकतों को देख ना सके, इसलिए उसने मकान की सभी खिड़की और दरवाजों पर प्लाई ठुकवा दी। दोनों ने तय किया कि दिन के समय मकान में आया जाएगा और धीरे धीरे सुरंग खोदी जाएगी। महिपाल ने इस प्लान को सितंबर से बनाना शुरू किया था और फिर करीब 40 दिनों तक सुरंग को खोदा गया। महिपाल और सतीश खुदाई की शुरुआत कर चुके थे, लेकिन सुरंग खोदना और चौकन्ना रहना साथ साथ संभव नहीं हो पा रहा था, इसलिए इस प्लान में तीन और लोगों को शामिल करने की योजना बनाई गई। अब ये तीनों कहां से ढूंढे जाते ये सोचना था, तो ये मुश्किल सतीश ने आसान कर दी। सतीश कटवाल गांव में रहता था और वहीं उसे अपने बाकी साथी भी मिल गए। सतीश ने तीन लड़कों को अपने प्लान में शामिल करने के लिए उनसे बात की। पहला इन तीनों लड़कों में से थोड़ा पढ़ा लिखा था और वो किसी कंप्यूटर लैब में काम करता था। दूसरा लकड़ी का यानी एक बड़ेगिरी का काम करता था और तीसरा लड़का बेरोजगार था। सतीश ने तीनों को महिपाल से मिलवाया और महिपाल ने उनसे बात कर उन्हें भरोसे में लिया। महिपाल पहले से ही प्लान कर चुका था कि उसे बड़ा हाथ मारना है और इसी बात को उसने उन तीनों लड़कों को भी बताया। महिपाल ने उनसे कहा कि यह लूट बहुत बड़ी होगी, इतनी बड़ी कि फिर कुछ भी किया जा सकता है।
महिपाल की बात से लड़कों के मन में लालच आ गया, लेकिन बात पूरी होती उससे पहले ही लड़कों ने अपने अपने हिस्से की बात पूछ डाली। यहीं महिपाल समझ गया कि लड़के दिमाग से कमज़ोर तो बिल्कुल भी नहीं है और सिर्फ़ बड़ी लूट का सपना दिखाकर उन्हें अपनी साइड नहीं किया जा सकता। तब महिपाल ने उनसे लूट के माल को बराबर हिस्सों में बांटने की बात की, लेकिन इसके साथ ही उसने एक शर्त भी रखी। शर्त यह थी कि चूँकि पूरा प्लान उसका था, उसने इस प्लान के लिए महीने भर से तैयारी की थी और लूट के लिए बनाई जाने वाली सुरंग भी उसी के बंद पड़े मकान से खोदी जानी थी, इसलिए लूट का पचास फ़ीसदी हिस्सा वो लेगा और बाकी का पचास फ़ीसदी हिस्सा उन सभी के बीच बराबर बांट दिया जाएगा। महिपाल ने उन सभी से बड़ा हाथ मारने की बात कही थी और जब हिस्से की बात चल रही थी तब कितना माल लूटा जाएगा और कितना माल बांटा जाएगा, इस सवाल पर महिपाल ने उन्हें अपना टारगेट बताते हुए कहा कि इस लूट से उन्हें सौ करोड़ मिलेंगे। सौ करोड़ की बात और फुल प्रूफ प्लान सुनकर तीनों लड़के लूट के लिए तैयार हो गए। लड़कों ने अपनी तरफ़ से वो क्या क्या कर सकते थे, ये महिपाल को बताया, जिसके बाद महिपाल ने तय किया कि सुरंग खुदाई का काम बड़ाई का काम करने वाला लड़का करेगा। एक मिट्टी को बोरे में भरेगा और उसे कमरों में फेंकेगा। एक मकान के बाहर खड़े होकर पहरा देगा और बाकी बारी बारी से सारे काम करते रहेंगे। महिपाल ने सबसे ज़्यादा दिमाग सुरंग की खुदाई कैसे करनी है और कैसे नहीं करनी है, इस पर लगाया। उसने बड़े ही शातिराना तरीके से मकान के नीचे से जा रही नाली, टेलीफोन की तारों और आसपास के मकानों की नींव को छोड़ते हुए खुदाई करने की हिदायत दी। वो जानता था कि अगर गलती से भी कहीं कुछ डैमेज हो गया तो उनका राज खुल जाएगा। वो लूट के पहले से ही जेल में दिखाई देंगे। सुरंग खोदना सबसे मुश्किल और सबसे अहम काम था, इसलिए किसी तरह की जल्दबाजी इसको खोदने में नहीं दिखाई गई। हर रोज दो से ढाई फीट सुरंग खोदी गई। मिट्टी को बोरियों में भरकर कमरे में डाला गया। सुरंग से गुजरती पाइपलाइन और टेलीफोन तारों को बचाते हुए धीरे धीरे आगे बढ़ा गया, क्योंकि सुरंग खोदते हुए नीचे ऑक्सीजन की कमी हो जाती थी, इसलिए ज़्यादातर खुदाई बड़ा ही लड़का करता था। लेकिन जब उसे लगता कि दम घुट रहा है, तब दूसरा लड़का आकर खुदाई करने लगता। रोज महिपाल और बाकी साथी दिन के वक्त मकान में आते और ढाई फीट तक सुरंग खोदते, औजारों को मिट्टी में दबाते और वहाँ से तय अनुसार शाम से पहले निकल जाते। आगे क्या हुआ? बैंक के लॉकर रूम तक आखिर कैसे हो सकी सुरंग की खुदाई? बदमाशों ने किस तरह चुना लूट का दिन? जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए और सुनते रहिए कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। एपिसोड एट, चोरी पर सीना जोरी। गोहाना बैंक रॉबरी को अंजाम देने के लिए महिपाल ने अपनी टीम तैयार कर ली थी। बैंक से 500 किलोमीटर की दूरी पर बसे कटवाल गाँव के रहने वाले तीन लड़के अब महिपाल और सतीश के इस बड़ी लूट के प्लान का हिस्सा बना लिए गए थे।
योजना के अनुसार सबसे पहले बैंक की रेकी की जा चुकी थी, तो आगे यह करना था कि बैंक से होकर महिपाल के घर तक एक छोटी पतली सी गली जाती थी। उस गली के नीचे से होकर ही उन्हें सुरंग खोदनी थी। साथ ही कुछ खास बातों का विशेष ध्यान रखना था, जैसा कि तय हुआ था कि सुरंग को कौन और कितना खोदेगा, उसी हिसाब से काम किया जा रहा था। सुरंग के रास्ते बीच में आती पानी की पाइप्स और टेलीफोन के तारों को बिना नुकसान पहुंचाए आगे रास्ता बनाना था। इस बीच महिपाल ने सबको खास तौर पर यह हिदायत दी कि उन्हें बैंक के आसपास और इस घर में जब तक समय गुजारना था, उस दौरान मोबाइल फोन अपने साथ नहीं रखने थे। महिपाल इस बात से वाकिफ था कि पुलिस मोबाइल सर्विलांस के जरिए उनका पता आसानी से लगा सकती थी। वो किसी तरह का खतरा मोल नहीं लेना चाहता था, इसलिए उसने और उसकी टीम ने बैंक रॉबरी की वारदात को अंजाम देते हुए कभी भी अपने पास मोबाइल फोन नहीं रखा। तमाम सावधानियों के बीच सुरंग खुदाई का काम जारी था। धीरे धीरे सुरंग जब बैंक के नजदीक पहुंची, तब खुदाई का काम रोक दिया गया। महिपाल ने प्लान बनाया था कि बैंक के वर्किंग डेज के दौरान सुरंग का अंतिम हिस्सा, यानी उसका दूसरा सिरा जो बैंक के लॉकर रूम तक खुलना था, उसे बैंक की छुट्टी के दिन खोदा जाएगा और वही दिन सुरंग की खुदाई का आखिरी दिन होगा। महिपाल के घर से बैंक के लॉकर तक खोदी जाने वाली इस सुरंग के अंतिम पड़ाव पर आने से पहले महिपाल ने एक बार फिर बैंक की रेकी की। महिपाल अच्छे से जानता था कि बैंक अपने नोटिस बोर्ड पर छुट्टियों के बारे में बताता है, किस दिन बैंक हाफ छुट्टी पर होगा, बैंक कब बंद रहेगा, ये उस नोटिस बोर्ड पर अपडेट होता रहता था। इसी जानकारी के लिए महिपाल ने बैंक पर निगाह बना के रखी और फिर वो दिन आया जब बैंक नोटिस पर बताया गया कि बैंक शनिवार को हाफ डे रखेगा, यानी आधे दिन की छुट्टी होगी और अगले दिन रविवार की छुट्टी रहेगी और फिर सीधे सोमवार को बैंक अपने निर्धारित समय पर खुलेगा, यानी बैंक डेढ़ दिन के लिए बंद रहने वाला था। महिपाल इस मौके को जाने नहीं देना चाहता था और उसने ठान लिया कि अब और आगे इंतजार नहीं किया जाएगा, बैंक को इसी डेढ़ दिन के भीतर ही लूट लिया जाएगा। दो महीने से बैंक डकैती की प्लानिंग कर रहे महिपाल को इसी दिन का इंतजार था, लेकिन उससे पहले महिपाल ने उन बारीकियों पर काम किया जिनकी लापरवाही करने पर उन्हें आसानी से पकड़ा जा सकता था। महिपाल ने अपने सभी साथियों को योजना का अंतिम दौर समझाया और बताया कि लूट के दिन वो लड़का जो बड़ा ही था, सिर्फ वही अपने हथियार और औजार बोरियों में भरकर सुरंग के अंदर ले जाएगा और सुरंग का दूसरा सिरा बैंक लॉकर रूम तक खोदेगा। उसके बाद हथियार और औजार बैंक के दूसरे सिरे यानी लॉकर रूम में छोड़कर मिट्टी को बोरियों में भरकर वापस घर की तरफ लाया जाएगा। जब रास्ते से मिट्टी पूरी तरह से हटा ली जाएगी, उसके बाद एक एक करके सभी बैंक लॉकर रूम में दाखिल होंगे। चूंकि हथियार, औजार और बोरियां पहले ही बैंक लॉकर रूम में पहुंचा दिए गए थे, इसलिए सभी आसानी से रेंगते हुए एक एक कर बैंक तक पहुंच जाएंगे।
महिपाल ने यह भी तय किया कि वो इस लूट में कितना समय लेंगे, क्योंकि सुरंग को बैंक के लॉकर तक खोदकर पूरा करना था और फिर लूट को अंजाम देना था। साथ ही लूट के बाद सुरंग से बाहर निकलकर सामान लेकर फरार होने तक के बीच कुछ इस तरह से टाइम का मैनेजमेंट करना था कि किसी को लूट और लूट का सामान ले जाते हुए इन पर शक ना हो, किसी को यह ना लगे कि जल्दबाजी और भागते हुए किसी काम को अंजाम दिया जा रहा है। महिपाल बहुत शातिर था और उसने फूल प्रूफ प्लान बनाया था ताकि कोई भी और कैसे भी उनकी इस लूट को भांप ना पाए। तो तय समय और दिन के अनुसार सुरंग के रास्ते बैंक के लॉकर रूम तक पहुँचे ये पाँचों लुटेरे। बैंक में पहुंचकर लॉकर्स तोड़ने की शुरुआत करते हैं। बैंक लॉकर के इस रूम में कुल साढ़े तीन सौ लॉकर्स एक साथ तोड़े जाना संभव नहीं था, इसलिए उन्होंने एक अनुमान के अनुसार लॉकर तोड़ना शुरू किए। एक एक करके तकरीबन छियासी लॉकर्स उन्होंने तोड़ डाले। इन छियासी लॉकर्स में से सात लॉकर्स खाली थे, जबकि बाकी में काफी ज्यादा मात्रा में सोना, चांदी, हीरे के जेवर और कैश था। सभी लगभग बैंक लॉकर्स में छह घंटों तक इस लूट को अंजाम देते रहे। क्योंकि समय पहले ही तय किया जा चुका था, तो इसके आगे लूट को रोक दिया गया और सामान को बोरियों में भरना शुरू किया गया। एक एक बोरी जैसे जैसे भरती जाती, उसे वैसे वैसे बारी बारी से सुरंग के रास्ते महिपाल के घर तक ले जाया जाता रहा। शनिवार की हाफ छुट्टी के बाद उन्होंने बैंक बंद होने के कुछ समय बाद सुरंग को खोदना शुरू कर दिया था और रविवार को लूट के लिए तय किया गया था। शाम होने से पहले तक सारा माल सुरंग के जरिए महिपाल के घर तक लाकर जमा करा लिया जाएगा और फिर रात होने का इंतजार करना होगा। और जब अंधेरा बढ़ने लगा तब महिपाल के घर के पास एक सफेद रंग की डिजायर गाड़ी को सामान लादने और वहाँ से माल ठिकाने लगाने के लिए इस्तेमाल किया गया। योजना के अनुसार महिपाल और उसके साथी रात होते ही लूट के माल से भरी बोरियों को गाड़ी में लादने लगे। सारा सामान गाड़ी में एक एक करके रख लिया जाता है। सभी औजार और हथियार भी साथ में रख लिए गए और फिर सभी वहाँ से गाड़ी में बैठकर निकल जाते हैं। गाड़ी में लूट का सामान लादने और वहाँ से निकलने के बाद सभी एक तय किए गए स्थान पर मिलते हैं। मुलाकात का मकसद लूट के माल को बराबरी में बांटना और एक निश्चित समय के लिए अंडरग्राउंड हो जाने की योजना से जुड़ा था। जैसा कि तय था, महिपाल ने लूट के माल का पचास फीसदी हिस्सा अपने पास रखा और बाकी का पचास फीसदी माल बाकियों में बांट दिया। इसके बाद सभी ने तय किया कि कुछ समय तक सभी अंडरग्राउंड रहेंगे और लूट के माल को कोई भी बेचने की कोशिश नहीं करेगा। लूट का mastermind महिपाल ये जानता था कि इतनी बड़ी लूट के बाद पुलिस जब चौतरफा जाँच करेगी और पुलिस की जाँच चलने तक उन सभी को सब्र से काम लेना होगा और लूट के माल को छिपाकर ही रखना होगा। इसके बाद सभी अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं और जैसा कि अंदेशा था, अगले ही दिन यानी लूट के अगले दिन सोमवार को जैसे ही बैंक अपने समय पर खुलता है, बैंक लूट की खबर देश भर में कुछ ही घंटों में फैल जाती है।
हालाँकि सभी को अंदाज़ा था कि ऐसा ही होगा, और हुआ भी। जब हर तरफ़ बैंक की लूट की खबरें चल रही थी, तब लूट के बाद बिल में छुपे ये सभी लुटेरे हर खबर पर नज़र रखे हुए थे। हर एक पुलिस के एक एक कदम की जानकारी ले रहा था। बैंक लूट से कितने का नुकसान हुआ और पुलिस क्या क्या जाँच कर रही है और पुलिस किस तरह से बदमाशों को पकड़ने की योजना बना रही है, जैसी सारी अपडेट्स उन सभी लुटेरों को मीडिया के माध्यम से हो रही थी। चोर खुद के कारनामे टीवी पर देखकर काफ़ी खुश थे, क्योंकि उन सभी ने जिस तरह से पूरी लूट को अंजाम दिया था, उस तरीके के लिए देश भर से उन्हें बुराई तो सुनने को मिल ही रही थी, लेकिन इसके साथ ही उनकी तारीफ़ भी की जा रही थी। ये लूट बहुत बड़ी थी, उसे अंजाम देने का तरीका भी बहुत अलग और परफेक्ट था, जिसकी वजह से लोग लुटेरों को शातिर और प्रोफेशनल चोर मान रहे थे। लेकिन सच्चाई क्या थी, ये सिर्फ़ लुटेरे ही जानते थे। लूट की वारदात को एक ही दिन हुआ था कि इसी बीच लुटेरों के बीच का एक साथी अपना आपा खो बैठा। उसने पुलिस को नादान और खुद को चालाक समझकर कुछ ऐसा कर दिया कि जिससे पुलिस हो गई अलर्ट। एक ऐसी गलती जो पुलिस के लिए बहुत बड़ा सबूत बन गई। लुटेरों के बीच कौन था वो गलती करने वाला शख्स? आखिर कौन सी गलती कर दी थी उसने? एक गलती या सोचा समझा प्लान? ऐसा क्या था जिससे पुलिस अलर्ट मोड पर आ गई थी? क्या इस गलती ने लुटेरों को पहुँचाया था जेल के पीछे? क्या था लुटेरों के आगे का प्लान? जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ कुकू एफएम पर। सुने जो मन चाहे। एपिसोड नाइन। एक गलती जो बन गई बड़ा सुराग। पीएनबी बैंक से करोड़ों की लूट कर भागे लुटेरे, जहाँ एक तरफ़ कहीं दूर चैन की सांस ले रहे थे तो वहीं लूट की इस बड़ी खबर ने देश भर में हंगामा मचा रखा था। हर कोई बस इसी लूट की बात कर रहा था। करोड़ों की लूट और इस लूट को अंजाम देने का फिल्मी तरीका लोगों को रोमांचित कर रहा था। मीडिया पुलिस से मिल रहे हर एक अपडेट को लोगों तक पहुँचा रही थी। हर किसी के जहन में बस एक ही सवाल चल रहा था कि आखिर कौन थे वो लोग जो किसी फ़िल्म की कहानी की तरह बैंक को लूट कर बिना कोई सबूत छोड़े फरार हो जाते हैं। बैंक रॉबरी के अगले दिन जब देश भर में इस सौ करोड़ की लूट की खबरें हर घर में सनसनी की तरह फैल रही थी तो वहीं दूसरी तरफ़ कहीं लुटेरे लूट का पैसा छुपाने में लगे थे। बीती रात लुटेरों ने जो कामयाबी हासिल की थी, उसका वो जश्न तो नहीं मना सकते थे, लेकिन अपने मंसूबों के पूरी होने की खुशी वो ज़रूर लूट के माल को देखकर महसूस कर रहे थे। उधर बैंक लूट के 24 घंटे पूरे होने को थे और पुलिस के पास अंदेशों और शंकाओं के अलावा कुछ न था। कुछ लोगों पर बैंक के आसपास लगे सीसीटीवी को देखकर पुलिस ने शक ज़ाहिर किया, लेकिन कुछ पुख्ता न मिल सका। पुलिस एक तरफ़ लुटेरों को खोज रही थी तो दूसरी तरफ़ मीडिया के सवालों का उनके पास कोई जवाब नहीं था। समय गुजर रहा था और पुलिस अंधेरे में तीर चलाए जा रही थी।
इसी बीच पीएमओ ऑफ़िस से स्पेशली इस केस के लिए हरियाणा पुलिस की मदद करने को लूट जैसे मामलों के जानकार एक बड़े अधिकारी को सोनीपत भेजा जाता है। अधिकारी आते ही लोकल पुलिस द्वारा की गई अब तक की इन्वेस्टिगेशन को देखते हैं और उसी के आधार पर सर्विलांस नेटवर्क और अपने खबरियों को एक्टिव कर देते हैं। पुलिस चारों तरफ़ से चोरों को घेरने की कोशिश में हर संभव प्रयास करने में लगी थी, लेकिन अफसोस की लूट के 36 घंटों के बाद भी पुलिस के पास लुटेरों को लेकर कोई खास जानकारी नहीं मिली थी। हार कर आखिरकार पुलिस को एक दाव चलना पड़ा। पुलिस मीडिया के सामने बैंक रॉबरी करने वाले मुजरिमों के बारे में पुलिस को जानकारी देने वाले को दस लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा कर दी है। पुलिस का अंदाज़ा था कि इस बार शायद उनकी चली हुई चाल काम कर जाएगी। इधर दस लाख के इनाम की घोषणा की खबर मीडिया के ज़रिए गांव-गांव तक पहुँच चुकी थी। तो उधर सोनीपत के गोहाना इलाके के पीएनबी बैंक, जहाँ लूट को अंजाम दिया गया था, वहाँ से 500 किलोमीटर की दूरी पर एक गाँव में आधी रात को शराब के घूंट पीते हुए कुछ लोग इस लूट की बातें कर रहे थे। देश भर में जहाँ इस लूट को लेकर चर्चाएँ जारी थी तो वहीं सोनीपत के लोगों में लूट की वारदात को लेकर सनसनी फैली हुई थी। लोग अपने अपने कयास लगाए बैठे थे। उस शाम जब शराब के सहारे लोग एक साथ बैठकर इसी मुद्दे पर चर्चा कर रहे थे, तब सभी के पास लूट के अलावा लूट की जानकारी देने वाले को मिलने वाले दस लाख रुपए के इनाम को लेकर भी बहस के बड़े मुद्दे मौजूद थे। लग रहा था कि जैसे शराब के नशे में झूम रहे ये लोग लूट की इस वारदात पर पूरे होश में बहस कर रहे थे। पुलिस कब और कैसे लुटेरों को पकड़ेगी, यही सवाल सबकी जबान पर था। लोगों को यकीन था कि पुलिस भले ही देर करे, लेकिन डकैतों को ढूंढ ही निकालेगी। और अब जब दस लाख रुपए के इनाम की घोषणा भी हो चुकी थी, तब तो लगता था कि जैसे पुलिस के हाथ लुटेरे चढ़ ही जाएँगे। वहीं इन लोगों के बीच एक शख्स ऐसा भी था जो लोगों की चर्चाओं पर ध्यान न देकर केवल शराब पीने पर ही अपना पूरा ध्यान लगा रहा था। वो शख्स एक के बाद एक पैग लगाए जा रहा था। ये शख्स कोई और नहीं बल्कि वही बेरोजगार लड़का था जो बैंक डकैती में शामिल था। बैंक लूट के अगले दिन यह लड़का सभी के साथ मिलकर चैन से शराब के ग्लास पर ग्लास खाली किए जा रहा था। यह लड़का लोगों की बातों को सुनता और मुस्कुराता। वो सब सुनते हुए ऐसे रिएक्ट कर रहा था जैसे वो उनकी खिल्ली उड़ा रहा हो। वो एक गिलास खाली करता और हंसता हुआ फिर दूसरा बना लेता। लोग लुटेरों को पकड़ने की बात कर रहे थे और यह लड़का कुटिलता भरी मुस्कान भरता या बीच बीच ही हल्की सी हँसी हंस देता। लोग इसे ऐसा करते देख रहे थे, लेकिन चूँकि वो नशे में था, इसलिए उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया।
लोगों ने इसी बीच दस लाख के इनाम की बात भी की और दावा करते हुए कहा कि अब तो पुलिस लुटेरों को जल्द से जल्द पकड़ ही लेगी। लोग मानकर चल रहे थे कि इनाम की घोषणा ही लुटेरों को पकड़वा सकती है। आखिर कोई तो होगा जिसने इतनी बड़ी लूट को अंजाम देते हुए चोरों को देखा होगा। लोग इसी तरह के दावे किए जा रहे थे और यह लड़का उनकी बातों को सुनते ही कभी सर नीचे करके हंसता तो कभी मुस्कुराकर टालता जा रहा था। तभी जब किसी ने कहा कि पुलिस बहुत तेज़ी से अपना काम कर रही है, उनके खबरी हर तरफ़ फैले हुए हैं और ऐसा लगता है कि जल्दी लुटेरे पकड़ लिए जाएँगे। इस बात को सुनते ही शराब का गिलास पकड़े बैठा वो लड़का ज़ोर से हंस देता है। उसका हंसना लोगों को अजीब लगता है, लेकिन वो नशे में था और झूम रहा था, इसलिए उसकी हँसी लोगों को कुछ खास नहीं लग रही थी। लेकिन वो लड़का वहीं तक नहीं रुका। वो फिर हंसा और अपने सामने बैठे सभी लोगों की तरफ़ देखते हुए बोला "हम्म, <laughs> पुलिस ढूंढती रह जाएगी, पर हमें नहीं पकड़ पाएगी। लोग उसकी बात सुन रहे थे, लेकिन उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे। लोगों का उसे सीरियस ना लेना उसे खटका और इस बार उसने अपनी शेखी बघारते हुए कहा ये हम लोगों का काम है। उस लड़के ने जोश और नशे में आकर यह सब कह तो दिया, लेकिन उसे इस बात का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि उसके डींगे हाँकना उसे कितना महँगा पड़ सकता था। उस वक्त जब वो अपनी चालाकी पर हंसता हुआ लोगों के सामने लूट की वारदात को अंजाम देने वाली बात स्वीकार कर रहा था, तभी लोगों के बीच बैठा एक शख्स उसकी बातों पर गौर करता है, क्योंकि हंसकर लोगों का मज़ाक बनाने वाला वो लड़का नशे में था, इसलिए उसे गंभीरता से लेना मुश्किल हो रहा था। लेकिन जब उसने लगातार लूट को लेकर अपने ना पकड़े जाने के दावे किए, तब उस शख्स को उस पर शक हो गया। दस लाख के इनाम की बात जग ज़ाहिर थी, इसलिए उस शख्स को भी इसकी पूरी जानकारी थी। लेकिन उसे नशे में चूर होकर झूमते उस लड़के की जबान पर यकीन नहीं हो रहा था। तब उसने अपने तरीके से उस पर नज़र रखने की कोशिश की। उसने देखा कि वो लड़का किसी अंगूठी को बेचने की बात कर रहा था। उसने लड़के के बारे में आसपास पता किया तो यह भी पता चला कि लड़के के सिर पर उधार था। लेकिन वो इस बात से परेशान नहीं था, बल्कि अचानक ही वो बड़ी बड़ी बातें करने लगा था। उसका व्यवहार पहले से बदल गया था और हर वक्त पैसे की बात किया करता था। उस शख्स ने अपने शक को यकीन में बदलने के लिए कुछ और भी कोशिशें की। जैसे वो लड़का सिर्फ़ घर में ही या घर के आसपास ही अपना पूरा समय गुजार रहा था। उसके साथ उसका एक साथी और था, जो दिन के अधिकतर वक्त में उसी के साथ दिखता था। वो लड़का पैसे की बात करता था और पता नहीं क्यों अंगूठी बेचने को लेकर दोनों लड़कों में बहस हो जाती थी।
लड़के पर शक करने वाले शख्स के पास अब कुछ ऐसी बातें थी जिनके आधार पर वो पुलिस को इसकी जानकारी दे सकता था। और फिर हुआ भी यही। शख्स ने 29 अक्टूबर की रात पुलिस स्टेशन में फ़ोन किया और इस लड़के और उसके साथी के बारे में पूरी जानकारी पुलिस को दे दी। उधर इस अनजान शख्स का फ़ोन आते ही पुलिस सतर्क हो गई और उसने उस शख्स से लड़कों के बारे में और उसे मालूम हर तरह की जानकारी ले ली और तुरंत अपनी एक टीम उस गाँव में भेज दी। ये गाँव वही था जहाँ से महिपाल के साले सतीश ने उन तीनों लड़कों को ढूंढकर अपने प्लान में शामिल किया था। यह गाँव था कटवाल, जो बैंक से 500 किलोमीटर की दूरी पर था। चूँकि गाँव ज़्यादा बड़ा नहीं था, इसलिए पुलिस ने गाँव में घेराबंदी की और छापेमारी करके जल्दी ही उन दोनों लड़कों को गिरफ़्तार कर लिया। और जब पुलिस कस्टडी में उनसे सख्ती से पूछताछ की गई, तब उन दोनों ने अपने हिस्से के माल को कहाँ छुपाया था, इसकी जानकारी पुलिस को दे दी। पुलिस ने भी देर न करते हुए जल्दी ही करीब आठ किलो सोने के जेवरात और कुछ कैश उन दोनों की निशानदेही पर गाँव की ईंट की भट्टियों से बरामद कर लिया। इसके बाद पुलिस को वो मिल गया था जिसकी उसे पिछले दो दिनों से तलाश थी। पुलिस अब इन दोनों लड़कों से लूट में शामिल उनके बाकी के साथियों के बारे में पूछताछ करती है और जल्दी ही ये दोनों बाकियों का नाम भी बता देते हैं। पुलिस हाई अलर्ट पर बाकी के तीनों बदमाशों को पकड़ने में लग जाती है। इधर पुलिस बताए गए ठिकानों पर छापे मारकर दो और बदमाशों को पकड़ती है कि इसी दौरान लूट का mastermind बताया जाने वाला महिपाल जहर खाकर आत्महत्या कर लेता है। महिपाल की आत्महत्या करने की खबर मीडिया में छा जाती है। उधर बैंक के सामने धरना दे रहे पीड़ितों को जब लूट का सामान मिलने और लुटेरों की गिरफ्तारी की खबर मिलती है तो उनकी हताश और निराश उम्मीदें फिर से जाग उठती हैं। लेकिन पुलिस का काम यहीं खत्म नहीं हो पाता। आगे कुछ ऐसा बाकी था जिसका पुलिस को अंत करना था। ऐसा क्या बाकी रह गया था? क्या कोई राज था जो महिपाल की मौत के साथ ही गुजर गया था? क्या पुलिस मीडिया से कुछ छुपा रही थी? क्या मीडिया पुलिस के दिए बयान को सच मान लेती है? ऐसा क्या बाकी था जिसका अंत करना पुलिस के लिए बेहद ज़रूरी था? जानने के लिए सुनते रहिए कुकू एफएम। सुने जो मन चाहे। एपिसोड टेन, शक के घेरे में आई पुलिस। देश की सबसे बड़ी लूट को अंजाम देने वाले लुटेरे अब पुलिस की गिरफ्त में थे। इन लुटेरों की टीम के एक बड़बोले लड़के की वजह से बाकी के सभी सदस्य पकड़ लिए गए थे। डकैती के बहत्तर घंटों में पुलिस इस मामले को क्रैक कर लेती है और लूट के पूरे माल, यानी सौ करोड़ के माल के साथ सभी को जेल में डाल देती है। हालाँकि इस मामले में पुलिस लकी रही, क्योंकि अगर शराब के नशे में लोगों के सामने लूट को अंजाम देने वाली बात अगर वो लड़का नहीं कहता तो शायद पुलिस बदमाशों को खोजती रह जाती। क्योंकि पुलिस के पास ज़्यादा लीड्स नहीं थी और अगर दस लाख का इनाम न रखा जाता तो ये बड़ी लीड मिलना शायद नामुमकिन था।
खैर, पुलिस के पास अनजान शख्स के कॉल करने के बाद पकड़े गए दोनों बदमाशों ने अपने बाकी के साथियों के नाम बता दिए और बिना देर किए पुलिस ने उन्हें भी धर दबोचा। लेकिन इसी बीच लूट के mastermind महिपाल ने पुलिस के डर के कारण जहर खाकर आत्महत्या कर ली थी। पुलिस को उसकी लाश उसकी ही सफ़ेद डिज़ायर गाड़ी में मिली। अब आगे पुलिस के लिए पूरा मामला सुलझाना ज़्यादा मुश्किल नहीं रहा। सभी की गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने बड़ी ही आसानी से उनसे सारे माल को कहाँ छुपाया गया है और किस तरह से सभी कुछ किया गया, ये उगलवा लिया और सारा माल भी जब्त कर लिया। पुलिस ने इस बीच सभी मुजरिमों की क्राइम हिस्ट्री चेक की, लेकिन कहीं कुछ नहीं मिला। पुलिस इस बात से आश्चर्य में थी कि कैसे एकदम आम और गाँव के लड़कों ने मिलकर इस पूरी लूट को अंजाम दिया और एक परफेक्ट सुरंग मकान से बैंक के लॉकर तक एकदम परफेक्ट जगह पर बैंक लॉकर के बीच सुरंग को खोद लेते हैं और अपने पूरे प्लान को बेहद सावधानी के साथ अंजाम देते हुए सौ करोड़ का माल लेकर फरार भी हो जाते हैं। पुलिस के लिए यह बात भी बेहद हैरानी वाली थी कि इस पूरी लूट को प्लान करने से लेकर उसे अंजाम देने तक सभी बदमाशों ने खुद को फ़ोन से दूर रखा। समय और आने जाने में भी कोई गड़बड़ी नहीं होने दी। इतना परफेक्शन बिना किसी क्राइम हिस्ट्री के देखना पुलिस के लिए बेहद हैरान कर देने वाला था। बहरहाल अब मामला सॉल्व हो चुका था। मुजरिम और लूट का माल दोनों पुलिस के पास थे। लेकिन महिपाल की मौत ने पुलिस को शक के घेरे में लाकर खड़ा कर दिया था। बैंक के सामने धरने पर बैठे पीड़ित परिवार और उनके समर्थन में आई मीडिया पुलिस के ऊपर इस लूट के असली मुजरिम को छुपाने का आरोप लगाने लगी। ऐसे हालातों में पुलिस को सबसे पहले मामले की investigation करके जानकारी को लोगों के सामने रखना और सारे सबूतों को कड़ी दर कड़ी खोलने की कवायद को उसके अंतिम चरण तक पहुंचाना उनके लिए सबसे ज़रूरी काम हो गया था। पुलिस मीडिया के निशाने पर थी। मीडिया के लोग पीड़ित परिवारों से मिलकर लगातार उनके दुख और उनके सवालों को अपने माध्यम से देश की जनता तक पहुँचा रहे थे। ऐसे कई सवाल थे जो पीड़ित परिवार पुलिस से पूछना चाहते थे। लूट की वारदात के बाद बीते बहत्तर घंटों में पुलिस की तरफ़ से दिए जा रहे बयानों में आए हुए बदलावों को आधार बनाकर मीडिया ने पुलिस के investigation प्रोसेस को शक के घेरे में लाकर खड़ा कर दिया और इसी के बेस पर मीडिया पीड़ितों के सामने उनसे पुलिस investigation पर उठाए जा रहे सवालों के जवाब पूछने लगी। देश का हर बड़ा चैनल इस सनसनीखेज वारदात के अचानक हुए अंत से सहमत नहीं हो पा रहा था। हर कोई शंकाओं से घिरा था। पहले दो लड़कों का अचानक से पकड़े जाना, जबकि वो दोनों उसी गाँव से मिले जहाँ वो रहते थे। तो सवाल उठा कि क्या पुलिस वहाँ investigation के लिए गई ही नहीं थी? दूसरा, दोनों लड़कों में से एक ने सोने की किसी अंगूठी को बेचने की कोशिश की थी, जिसकी जानकारी पुलिस को थी, लेकिन इस बात को हल्के में लिया गया और फिर वही लड़के पकड़ लिए गए। अब सवाल था कि पुलिस ने पहले ही गंभीरता क्यों नहीं दिखाई? तीसरा, पकड़े गए दोनों लड़कों ने जब बाकी के तीन और साथियों को उनके बताए गए ठिकाने से पकड़ा तो महिपाल तक पुलिस देर से कैसे पहुँची?
महिपाल का प्लान टेक्निकली परफेक्ट कैसे था? जो बैंक लॉकर तोड़े गए वो बैंक की जानकारी के अनुसार मोटी फर्म्स के थे, यानी उनमें बहुत ज़्यादा कीमत के जेवरात थे और यह जानकारी लुटेरों को कैसे पता थी? इस तरह के कई सवाल मीडिया और पीड़ित परिवार पुलिस से लगातार पूछ रहा था। अब पुलिस के सामने गंभीर स्थिति पैदा हो गई। एक तरफ़ लूट के मामले की आगे की जाँच करना और दूसरी तरफ़ लोगों और मीडिया के सवालों का जवाब देना। दोनों में से पहले क्या किया जाए, इस ऑप्शन को जल्द से जल्द चुनना ज़रूरी हो गया था। उधर पीड़ित परिवार अपना पैसा और सामान वापस मांग रहे थे और इधर मीडिया हरियाणा क्राइम ब्रांच के सामने अपने सवालों के जवाब मांगने के लिए डेरा जमाए बैठी थी। लेकिन पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन को बीच में नहीं छोड़ सकती थी, इसलिए पुलिस फ़िलहाल मीडिया को टालती रही, क्योंकि पुलिस सभी मुजरिमों से वारदात को कैसे अंजाम दिया गया, कब कैसे हुई शुरुआत से लेकर सभी के माल का बंटवारा कर फरार होने तक की कहानी जान चुकी थी। तब आगे पुलिस बदमाशों के बयानों को परखने के लिए स्टेप बाय स्टेप अपनी टीम्स के साथ काम करती है और जल्दी ही हर सबूत और जानकारी जुटा लेती है। अब पुलिस तैयार थी मीडिया और लोगों के सवालों के जवाब देने के लिए। अपनी तरफ़ से तैयारी कर पुलिस मीडिया को मामले से जुड़े खुलासे और सवालों के जवाब देने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस रखने की जानकारी देती है और तय समय अनुसार मीडिया से मुखातिब होती है। मीडिया के सामने पुलिस अपनी भूमिका को पीछे रख बदमाशों को इकबाल बयान करने देती है। बदमाशों द्वारा लूट की पूरी वारदात की कहानी कहने के बाद पुलिस मीडिया के सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हो जाती है। अब मीडिया सवाल करती है कि कैसे पुलिस जब कटवाल गाँव के बारे में जानती है, जो बैंक से कुछ ही दूरी पर था, तो पहली पकड़ से पहले पुलिस ने उस गाँव में तहकीकात क्यों नहीं कराई? इस पर पुलिस जवाब देती है कि बैंक लूट की खबर मिलते ही पुलिस ने आसपास के इलाके की छानबीन की, लोगों के बैंक के सामने अधिक समय तक रहने के पैटर्न को देखा, मोबाइल सर्विलांस के ज़रिए कौन कब बैंक के आसपास कितनी बार मौजूद रहा इसका पता लगाया। लेकिन बैंक से 500 किलोमीटर की दूरी पर बसे कटवाल गाँव तक जाने का कोई पॉइंट पुलिस के रडार में नहीं आ पाया था। चूँकि ये पूरी जाँच कम समय में जल्द से जल्द पूरी करनी थी, तो पुलिस सबसे नज़दीक से शुरू हुए लूट का मकसद और किसी ऐसे व्यक्ति को तलाश करने में जुटी थी जो बैंक में लगातार आता जाता रहा हो, क्योंकि जिस तरह से बैंक के भीतर सुरंग खोदी गई वो इसी तरफ़ इशारा करती थी कि कोई ऐसा इस पूरे कांड में शामिल था जो बैंक की पूरी जानकारी रखता था। इसलिए पुलिस ने इस बात को तहकीकात का एंगल बनाया। इसके बाद मीडिया ने पकड़े गए दोनों लड़कों, अंगूठी बेचने की कोशिश करने और पुलिस को खबर लगने पर गंभीरता न दिखाने को लेकर सवाल पूछा, जिस पर पुलिस ने उन्हें बताया कि उन्हें जैसे ही इस बारे में खबर मिली थी उनकी तरफ़ से एक्शन लिया गया था, लेकिन क्योंकि वो अंगूठी बेची नहीं जा सकी थी इसलिए जाँच बीच तक ही रही और उसी के आसपास उनके उस अनजान शख्स का कॉल आता है जिसके बताने पर वो दोनों लड़के पकड़े जाते हैं।
अब मीडिया महिपाल की मौत को लेकर पुलिस पर सवाल दागती है, जिसके जवाब में पुलिस कहती है कि महिपाल क्योंकि अपनी गाड़ी से सफ़र कर रहा था और उसी गाड़ी से लगातार छुपने की जगह बदल रहा था, इसलिए उस तक पहुँचना देरी से हो पाया, जबकि उसके साथ ही सतीश और बाकी को पहले पकड़े गए दोनों लड़कों के बताए ठिकाने से पकड़ना आसान था। पुलिस ने यह भी साफ़ किया कि पुलिस की मंशा पहले दिन से ही साफ़ थी और उनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ बदमाशों को पकड़ना और लूट के माल को वापस लाना था। पुलिस ने लूट के माल को मीडिया के सामने रखा, जो 45 किलो के करीब सोना था। अब केस सॉल्व हो चुका था। मीडिया को उसके जवाब मिल चुके थे। पुलिस की जाँच पूरी हो चुकी थी। मीडिया से लोगों तक लूट की घटना का पूरा प्लान सबको पता लग चुका था। लेकिन अब एक ऐसी समस्या पुलिस के सामने आन खड़ी हुई जिसका निवारण करना बेहद मुश्किल था। एक ऐसी समस्या जिसके दूर होने का भरोसा कई परिवार लगाए बैठे थे। क्या थी वो समस्या? क्या पुलिस के सामने खड़ा होने वाला था एक नया संकट? क्या कुछ बाकी रह गया था? क्या पुलिस कुछ छुपाने की कोशिश कर रही थी? आखिर क्या थी उलझन जिसमें उलझने वाली थी पुलिस? जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए और सुनते रहिए कुकू एफएम। सुने जो मन चाहे। एपिसोड 11 एक बड़ी समस्या और उसका निदान। सौ करोड़ लागत वाली इस बैंक डकैती को पुलिस सुलझा चुकी थी। लूटा गया माल भी पुलिस के पास था। लूट में शामिल सभी मुजरिम भी मीडिया के सामने अपना जुर्म कबूल कर चुके थे और पुलिस भी मीडिया के सवालों के जवाब देकर देश की जनता और पीड़ित परिवारों के मन में आए शक को दूर कर चुकी थी। लेकिन अब पुलिस के सामने एक बड़ी मुसीबत आन खड़ी हुई। इस मुसीबत के आने से पहले, यानी लुटेरों के पकड़े जाने से पहले, पीड़ित परिवार के लोगों ने बैंक के खिलाफ लापरवाही का मुकदमा दर्ज करा दिया था। लोगों ने आरोप लगाए थे कि बैंक में सीसीटीवी भी काम नहीं करते थे और ना ही आरबीआई की गाइडलाइंस को लॉकर रखने के अनुरूप फॉलो किया गया था। लोगों में अपनी जमा पूंजी जाने का दुख था तो साथ ही बैंक की लापरवाही को देखकर मन में गुस्सा भी था। लेकिन अब जब माल की बरामदगी हो चुकी थी, तब पीड़ित परिवार जल्द से जल्द अपना सामान वापस पाने की उम्मीद करने लगे। उधर पुलिस के पास बरामद 45 किलो के सोने के जेवरात और 60 लाख कैश था, जिसको पीड़ित परिवारों को वापस करना था। लेकिन समस्या यह थी कि सोने के इन जेवरातों को किस तरह से पीड़ित परिवारों को लौटाया जाए। कैश को एक बार की वापस करना आसान था, लेकिन सोना किस तरह से लौटाया जा सकता था? पुलिस बैंक को यह सब लौटा नहीं सकती थी, क्योंकि माल चोरी का था, इसलिए उसकी वापसी सिर्फ़ उसके मालिकों को ही की जा सकती थी। साथ ही मुसीबत यह भी थी कि बैंक को पता ही नहीं था कि तोड़े गए लॉकरों में रखा गया सामान किसका था और किस किस का क्या क्या सामान था। इसलिए यह किस तरह से लौटाया जाएगा, ये पुलिस के लिए बड़ा सिरदर्द बन चुका था।
इसी बीच एक ऐसा समय भी आया जब बैंक को लॉकर का किराया अदा करने वाले पीड़ित परिवार इस बात को लेकर अड़ गए कि बैंक ही लूट के माल को उन्हें वापस करे, क्योंकि जिसके भी लॉकर में सामान था वो किराया देता था और उसकी लिस्ट पीड़ित धारकों ने बैंक को पहले ही जमा करा दी थी। लेकिन जब पुलिस की तरफ से इस तरफ ध्यान नहीं दिया गया, तब नतीजतन पीड़ित और प्रशासन आमने सामने आते दिखाई दिए। आखिर में यह मामला जब कोर्ट पहुंचा तो कोर्ट ने सभी पीड़ितों के सामने कंडीशन रख दी। कोर्ट ने कहा कि जिसका जितना भी सोना जेवरात पुलिस द्वारा बरामद किया गया है वो कितना है, किस किस का है और उससे जुड़ी जानकारी जैसे उन गहनों को खरीदने की रसीद आदि सभी कुछ कोर्ट के सामने पेश की जाएगी। जब यह सभी कोर्ट के पास आ जाएगा तब पुलिस इसकी जांच करेगी और उसके बाद ही सोने के जेवरातों का बंटवारा किया जाएगा। यह मामला सोनीपत की हाई कोर्ट में था और पीड़ित परिवार पुलिस और कोर्ट के चक्कर लगा रहे थे। कोर्ट बता चुकी थी कि पीड़ित परिवार जिस सामान पर अपना अधिकार जता रहे हैं वो उन्हीं का है, ये उन्हें साबित करना होगा। अगर वो ऐसा कर सके तो वो आसानी से अपना सामान ले जा सकते हैं। पीड़ित परिवार कोर्ट के इस ऑर्डर से और आहत हो जाते हैं। एक तरफ बरसों की जमा पूंजी और दूसरी तरफ अपनी पूंजी को अपना साबित करने की कवायद। पीड़ित परिवारों को यह चीज तोड़ देती है। कोर्ट में मामला चलता रहा और पीड़ित लोग कोर्ट के चक्कर लगाते रहे। सब परेशान थे कि कैसे अपने सामान को अपना साबित किया जाए। मामला चलता रहा, तारीखें पड़ती रही, पीड़ित परिवार आते रहे, अपनी तकलीफ और उसके समाधान के लिए गुहार लगाते रहे। लेकिन अधिकतर जानते थे कि जिन जेवरातों के भरोसे वो अपना भविष्य तय करने की योजनाएं बनाए बैठे थे, उसी के लिए उन्हें फिर से जी तोड़ मेहनत करनी होगी। लोगों के पास जेवरातों की रसीदें होना नामुमकिन था। हालांकि ऐसे बहुत ही कम लोग थे जो ये साबित कर पाए थे कि जिस सामान की वो दावेदारी कर रहे हैं वो उन्हीं का है। इस बीच पीड़ित परिवारों ने हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से मुलाकात करने की अपील की और घटना के कुछ दिनों बाद सीएम सभी पीड़ित परिवारों से मिले और उन्हें आश्वासन दिया कि उन्हें उनकी एक एक पाई लौटा दी जाएगी। यहां परिवारों ने सीएम से कोर्ट के बिना फैसला करने की भी बात कही, लेकिन सीएम ने साफ कर दिया कि इस मामले में कोर्ट का हस्तक्षेप जरूरी है, इसलिए बिना कोर्ट के अब कोई मामला नहीं सुलझ पाएगा। सीएम से मिला आश्वासन लोगों को सब्र दे देता है, लेकिन फिर कोर्ट की तारीखें पढ़ने पर जिस तरह के हालात उन्हें नजर आने लगे थे, उनसे पीड़ित परिवार निराश हो रहे थे। उधर मीडिया लगातार पीड़ित लोगों के पास जाकर उनका हाल ले रही थी और उन्हें प्रशासन से क्या मदद मिल रही थी इसका हर दिन अपडेट लेती जा रही थी।
इधर कोर्ट से जब तारीखें मिलने लगी, तब लोगों में गुस्सा और नाउम्मीदी ने घर कर लिया था और जब भी मीडिया उनसे रूबरू होता तो वो जैसे अपना गुस्सा निकाल देते। पीड़ित लोग कहने लगे थे कि हरियाणा सरकार ने उनकी कोई भी मदद नहीं की। इतना ही नहीं, सोना चोरी होने के बाद कई परिवार ऐसे भी थे जो सदमे में अपनी जान भी गंवा चुके थे। उन्हें कहीं से भी कोई राहत मिल सके, इसके लिए लोग हरियाणा के मुख्यमंत्री और गृहमंत्री से कई बार मिल चुके थे, लेकिन उन्हें कहीं से कोई मदद नहीं मिली। यह मामला आज भी आठ सालों बाद कोर्ट में है। पीड़ित परिवार के लोग आज भी हाई कोर्ट और सोनीपत सेशन कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन अभी तक रिकवर हुई चीजों में से उन्हें कुछ नहीं मिला है। हालाँकि कुछ समय पहले यह भी जानकारी मिली थी कि हाईकोर्ट ने रिकवर हुए सोने और चांदी को बेचकर सभी लॉकर धारकों को पैसे देने के लिए सोनीपत सेशन जज के नेतृत्व में टीम बनाई थी, लेकिन उसके बाद किसी को कुछ मिल सका या नहीं, इसकी जानकारी मीडिया में पुख्ता तौर पर कहीं नहीं थी। अब तक जो जानकारी उपलब्ध है वो यही है कि कोर्ट आज भी इस मामले में पीड़ितों को तारीख पर तारीख देती जा रही है। आठ साल के लंबे दौर में कई पीड़ित परिवार इस दुनिया से चले गए और कुछ ने उम्मीद छोड़ दी। जिनके जीवन की सारी जमा पूंजी पीएनबी बैंक के लॉकरों में बंद थी, वो लूट के बाद कोर्ट रूम में बंद होकर रह गई। उन परिवारों के बहते आँसू आज भी अपनी मेहनत की कमाई को वापस पाने की आस लगाए आँखों से झाँक रहे हैं। देश की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी का यह मामला आज भी कोर्ट में फैसले के इंतजार में है। इस घटना को लेकर कुछ बातें ऐसी हैं जिन्हें पूरा देश कभी नहीं भूल पाएगा, जैसे बैंक में 125 फीट लंबी सुरंग बनाकर लूट को अंजाम देना, बैंक लूट के लिए टारगेटेड लॉकर्स को ही लूटना, सुरंग का बेहद परफेक्ट होना, गाँव के आम लोगों का एक बेहतरीन फूल प्रूफ प्लान बनाकर लूट को अंजाम देना, बैंक को लूट के बाद लॉकर धारकों द्वारा बैंक के सामने जोरदार प्रदर्शन करना और बैंक को 25 दिनों तक बंद कराकर रखना, पुलिस द्वारा मामले को बहत्तर घंटों में क्रैक कर लेना, ये पुलिस इतिहास में काबिल तारीफ काम था। मीडिया द्वारा घटना को जिस तरह से कवर किया गया वो भी अनोखा था। देखा जाए तो यह घटना अब तक की लूट जैसी वारदातों में से एक यादगार और हैरतअंगेज घटना है, जिसे सदियों तक याद किया जाएगा। इस रॉबरी की वारदात के बाद बैंकों के लिए लॉकर व्यवस्था को और पुख्ता बनाने के काम किए गए। आरबीआई ने पहले ही लॉकर व्यवस्था से जुड़े नियम लागू किए हुए थे, लेकिन इस लूट ने एक बार फिर उन सभी नियमों को मॉडिफाई करने का मौका दिया। हालाँकि जिस बैंक में लूट हुई उसमें आज भी सभी नियमों को नहीं माना जा रहा है और बीते इस आठ सालों में कई बार पीएनबी की इसी ब्रांच में चोरी जैसी वारदातों को अंजाम देने की लगातार कोशिश होती रही है। दरअसल हमारे देश की व्यवस्था ही ऐसी है जो एक तरफ तो नियम बनाने की बात करती है तो वहीं दूसरी तरफ उसके तोड़े जाने की तैयारी भी साथ-साथ कर लेती है। अगर इन्हीं बातों पर आठ साल पहले ही अमल कर लिया गया होता तो शायद सौ करोड़ की यह लूट कभी हुई ही ना होती।
तो ये थी एक द ग्रेट bank robbery वारदात की पूरी दास्तान। उम्मीद करते हैं ये आपको पसंद आई होगी। हम कोशिश करते रहेंगे कि आगे भी आपको इसी तरह की और इससे भी बेहद रोमांचित कर देने वाली सच्ची घटनाओं को कुकू एफएम के ज़रिए आपको सुनाते रहें, कुकू एफएम ओरिजिनल्स में। तो दोस्तों, ऐसी ही एक और घटना के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए।